हेलो एवरीवन, हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में reaction of halogen with allylic compound with vinylic compound देखा। उसके साथ साथ हमने फिंकेलस्टाइन रिएक्शन किया, स्वार्ट्ज़ रिएक्शन किया, साथ ही हमने बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड एंथैल्पी और बॉन्ड स्ट्रेंथ देखा। उसके साथ साथ हमने boiling point of alkyl halide देखा। तो आज हम उसी को कंटिन्यू करते हुए देखेंगे boiling point, boiling point of alkyl halide हमने कंप्लीट किया था। अब हम करेंगे boiling point of aryl halide. ठीक है, आज हम क्या करेंगे, boiling point of aryl halide. हमने अल्काइल हैलाइड कंप्लीट किया था, अब हम करेंगे boiling point of aryl halide. ठीक है, तो देखो जो अभी आपको रूल तो आपको मैंने लास्ट टाइम ही बताया था, बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपके मॉलिक्यूलर मास से। ठीक है, और वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किससे होता है, आपका ब्रांचिंग से होता है। ये तो हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में ही देखा। हम यहाँ पे ध्यान से देखो, आपको अराइल हैलाइड में बताना है। तो पता है अराइल हैलाइड में कितने आइसोमर्स होते हैं, ये सपोज मेरा अला है, तो एक होता है आपको ऑर्थो आइसोमर्स ना, एक क्या होता है आपका ऑर्थो आइसोमर, दूसरा आपका क्या होता है मेटा आइसोमर्स, क्या होता है आपका मेटा आइसोमर, और एक आइसोमर होता है पैरा आइसोमर। क्या है ये आपको पैरा आइसोमर। ठीक है, आपको पता है बॉइलिंग अराइल हैलाइड में क्या होता है, एक ऑर्थो होता है, एक मेटा होता है, पैरा होता है। ठीक है, तो देखो आपको क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, आपको क्वेश्चन पूछा जाता है why para isomers, why para isomers of aryl halide have more boiling point than ortho and meta isomer. ठीक है, आपको क्वेश्चन क्या पूछेगा कि वाई पैरा पोजीशन, मतलब ये जो पैरा पोजीशन है इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, इसका बॉइलिंग पॉइंट मोर होता है देन ऑर्थो एंड मेटा से। क्यों इसका बॉइलिंग पॉइंट <coughs> सॉरी इसका बॉइलिंग पॉइंट क्यों ज़्यादा होता है, क्यों पैरा पोजीशन पे ही आपका अराइल हैलाइड का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। तो देखो जो पैरा पोजीशन होता है ना, जो आपका पैरा पोजीशन होता है ना, उसमें क्या होता है, is highly symmetric, is highly what symmetric, highly symmetric, sorry highly symmetric means what, ये देखो ये क्या हो रहा है, पैरा पोजीशन है। अगर आप इसको इसे कट करोगे तो ये दोनों क्या आ रहा है, सिमेट्री हो रहा है। यहाँ पे देखो ये तो सिमेट्री नहीं, ये भी नहीं सिमेट्री, तो ये क्या हाईली सिमेट्रिक है। ये कैसे मॉलिक्यूल है, पैरा पोजीशन क्या है, एक हाईली सिमेट्रिक है। ओके, सो हाईली सिमेट्रिक है तो क्या होता है, so it show close और टाइट, टाइट क्लोज और tight packing in crystal lattice. Okay, क्या होता है because of this ये क्या हो रहा है, हाईली सिमेट्रिक है तो वो एकदम क्लोजली टाइटली क्या है, पैक्ड है इन क्रिस्टल लैटिस। ओके, तो सेकंड पॉइंट क्या होता है, due to this, due to this what close packing, due to this close packing what happen, it shows, it shows greater force of attraction, it shows greater force of attraction. Okay, it shows greater force, force of attraction. So large amount, so the large amount of energy required to break this, right? ज़्यादा क्लोज पैक्ड है तो उनका क्या हो रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो रहा है, तो उनमें क्या लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा है तो क्या इजीली ब्रेक हो गया, नहीं, लार्ज अमाउंट, बहुत सारी large amount of what energy आपको रिक्वायर्ड होगा उसको ब्रेक करने के लिए। ओके, तो due to which what happen, due to which sorry boiling point of para isomers is high than ortho and meta isomers. क्या बोला मैंने, boiling point of aryl halide. हम क्या पूछ रहे हैं, हमें क्वेश्चन क्या था कि why the para position of aryl halide have more boiling point than the ortho and meta position. तो रीजन क्या है, देखो यहाँ पे फर्स्ट रीजन क्या है, जो पैरा पोजीशन होता है सिमेट्रिक होता है। यहाँ पे देखो, ये अगर आप मैं यहाँ से इस, ऐसे यहाँ पे बॉन्ड को यहाँ पे इसको मैं ऐसा ब्रेक करने जाऊँ तो ये देखो ये एक सिमेट्री में लाए है, ये दोनों है नहीं है, it means ये क्या है, एक सिमेट्रिक है। ओके, because of symmetric ये क्या हो रहा है, ये क्लोज और टाइट पैकिंग, क्या पैकिंग इन क्रिस्टल लैटिस, इसके मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, ये बहुत क्लोजली वो टाइटली पैक्ड होते हैं। Due to this is close, ये जितने टाइट और क्लोज है because of this क्या हो रहा है, ये greater force of attraction show कर रहे हैं। Greater force of attraction show किया, it means अगर आपको इस बॉन्ड को तोड़ना है तो आपको greater amount of energy use करना है, आप इजीली इसको तोड़ सकते नहीं, greater amount of large amount of energy आपको क्या करना है, यूज करना। Due to which the boiling point at para position और para isomers of alkyl halide is more than the ortho and meta position. ठीक है, ये रीजन आपको पता चला why this happen, because of this, क्योंकि वो क्या होता है, सिमेट्रिक होता है और वो क्लोज पैकिंग में क्या होता है, टाइटली क्लोज पैक्ड है। Because of tightly clo-, close packed what happen, it will more, uh, means it have a greater force of attraction and more energy required to break that force of attraction. Because of this वो क्या होता है, मैं para position, para isomer is having more boiling point than ortho and meta in aryl halide. ठीक है, क्लियर हुआ आपको रीजन। अभी आपको मैं एक, अ, क्वेश्चन बताने जा रही हूँ, वो आपके बुक के प्रॉब्लम नंबर आपका 10.2 है। तो क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिख देती हूँ पहले।
Arrange the following compound in order of increasing boiling point. आपके कंपाउंड क्या है? ब्रोमोफॉर्म, ठीक है, सेकंड है आपका क्लोरोमीथेन, थर्ड है आपका ट्राइब्रोमोमीथेन, ठीक, फोर्थ है आपका, फोर्थ है आपका ब्रोमोमीथेन, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है। आपका क्वेश्चन क्या है? Arrange the following compound in order of increasing boiling point. आपको इन कंपाउंड को इनकी इंक्रीजिंग बॉइलिंग पॉइंट में आपको क्या करना है, इनको अरेंज करना है। तो फर्स्ट है ब्रोमोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म, डाइब्रोमोफॉर्म और ब्रोमोमीथेन। तो देखो ब्रोमोफॉर्म मतलब B H, C H B three, sorry B R three, not B three, B R three, C H B R three. Chloromethane is what? Chloromethane means C H three C L. Di dibromomethane means what? यहाँ पे डाइब्रोमो मतलब C H two B R two और ब्रोमोमीथेन इज what? यहाँ C H three B R, C H three B R. ये क्या ब्रोमोफॉर्म है और ये ब्रोमोमीथेन है, तो B A C H three B R. अब यहाँ पे देखो इसका मैं स्ट्रक्चर बनाती हूँ। यहाँ पे सी के साथ में एक एच है और कितने ब्रोमीन है यहाँ पे? थ्री ब्रोमीन है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, थ्री ब्रोमीन लगा दिया, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे स्ट्रक्चर में देखो सी के साथ में तीन एच है और एक क्लोरीन है। यहाँ पे सी के साथ में दो एच है, दो बी आर है। यहाँ पे सी के साथ में तीन एच है, एक बी आर है, ठीक है। तो बच्चों जो मॉलिक्यूल साइज ऑफ ब्रोमीन, जो molecule, molecule size of B R is more than chlorine, ये आपको याद रखना है। जो molecule size of B R होता है वो क्या होता है, मोर देन क्लोरीन, मतलब मॉलिक्यूल, अ, साइज ब्रोमीन का साइज क्लोरीन से क्या होता है, बड़ा होता है। तो ठीक है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितने ब्रोमीन है, यहाँ पे तीन ब्रोमीन है, तो इसकी साइज तो सबसे ज़्यादा बड़ी होगी। यहाँ पे देखो क्लोरीन है, <coughs> मैंने क्या कहा, ब्रोमीन से क्लोरीन छोटा आता है। यहाँ पे कितने ब्रोमीन है, दो ब्रोमीन है, पर ये तो यहाँ पे भी ब्रोमीन है, यहाँ पे भी, यहाँ पे तीन है मतलब ये ज़्यादा है, यहाँ पे दो है मतलब इससे तो कम है, यहाँ पे एक है मतलब ये तीन है मतलब ये ज़्यादा है, ये दो है तो ये इससे थोड़ा कम है, ये एक है तो उससे कम है, बट सी एल तो सबसे कम है ना, क्योंकि मॉलिक्यूलर साइज ऑफ क्या हो रहा है, ब्रोमीन क्या है, ब्रोमीन का मॉलिक्यूलर साइज क्लोरीन से बड़ा है, तो it means यहाँ पे क्लोरीन का क्या हो जाएगा, सबसे कम हो जाएगा। तो आप अगर देखोगे तो हमारा फॉर्मूला क्या है, यहाँ पे हमें बॉइलिंग पॉइंट का इंक्रीजिंग ऑर्डर करना है। बॉइलिंग पॉइंट का फॉर्मूला है क्या, boiling point directly proportional to Molecular mass and molecular mass और मॉलिक्यूलर साइज भी आप बोल सकते हो, मॉलिक्यूलर मास और molecular size. And it is what, it is directly proportional to van der Waals force of attraction, force of what, attraction, ठीक है। Boiling point is directly proportional to molecular mass is directly proportional to molecular size and van der Waals force of attraction. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, जो C H three C L, C H three C L का तो सबसे स्मॉल साइज है, अ, क्योंकि क्लोरीन का साइज बी आर से कम है। उसके बाद हमारे पास क्या आएगा, उसके बाद क्या आएगा, ये सबसे छोटा, इसके बाद सिंगल ब्रोमीन आएगा, तो ये हो गया आपका C H three B R, ठीक है। इससे बड़ा कौन है हमारे पास, इससे बड़ा हमारे पास C H two B, C H two B R है, सॉरी सी एच टू, यहाँ पे क्या आएगा सी एच थ्री, यहाँ पे हमारे पास आएगा C H three B R, इसके बाद हमारे पास C H two B R two है, और फिर हमारे पास क्या है यहाँ पे C H B R three, और हमारे पास क्या है सी, इसको हम ऐसे भी C H B R three हमारे पास है। तो it means what, ये जो बॉइलिंग पॉइंट है वो किस ऑर्डर में जा रहा है, इस ऑर्डर में। बॉइलिंग पॉइंट ऑर्डर ही यहाँ पे क्या हो गया, सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट हमारा किसके पास है, C H B R three के पास, क्योंकि ब्रोमीन का साइज क्लोरीन से ज़्यादा होता है, एज साइज ज़्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन ब्रोमीन है, यहाँ पे दो है, तो थ्री ऑफकोर्स थ्री पहले आएगा, इसलिए सबसे ज़्यादा ब्रोमीन का साइज किसमें आता है, C H B R three में, फिर उसके बाद में C H two B R two, फिर C H three B R और C H three C L. ये आपका क्या बॉइलिंग पॉइंट का आपका ऑर्डर है, ठीक है। तो यहाँ पे तो हो गया ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करके यहाँ पे दिया कि वाई हमें क्या बताना है, increasing order of boiling point of what, जो आपको कंपाउंड यहाँ पे दिए थे। अब जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो सॉल्युबिलिटी है, solubility of what, alkyl halide. हम अल्काइल हैलाइड Halogen Derivative कर रहे हैं, इसके लिए सॉल्युबिलिटी ऑफ अल्काइल हैलाइड देखेंगे। तो आपको पता है alkyl halide means what, R X. Alkyl halide means what बच्चों, आर एक्स। आर पे क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज, हैलाइड पे नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो जो अल्काइल हैलाइड होते हैं इसमें कैसे बॉन्ड होते हैं, मॉडरेटली पोलर बॉन्ड होते हैं, राइट और रॉन्ग। मैंने आपको बताया था ना, इसमें एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, it means what, ये मॉडरेटली पोलर बॉन्ड है, ठीक है। तो मॉडरेटली पोलर बॉन्ड है, और जो आर एक्स होता है, सेकेंड ये जो आर एक्स होता है ना, ये do not form hydrogen bonding with what, water. So the R X ball क्या हो रहा है, वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाटर के साथ फॉर्म नहीं करता है, इसलिए क्या होता है, R X bond is insoluble in what, water. Clear हुआ? थर्ड आपका क्या हो रहा है, जो ये आर एक्स बॉन्ड होता है, अगर ये वाटर में इनसॉल्युबल है तो ये किसमें सॉल्युबल होगा? Are soluble in what? Organic solvent. और soluble in what? Organic solvent. ठीक है, क्लियर हुआ? सॉल्युबिलिटी क्या होता है, वो वाटर में इनसॉल्युबल होता है। अल्काइल हैलाइड वाटर में क्या हो रहा है, इनसॉल्युबल हो रहा है। क्यों हो रहा है? बिकॉज वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं फॉर्म करता है वाटर के साथ, और वो किसमें सॉल्युबल होता है? वाटर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट पे। ठीक है, अब हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वो थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है इसी में। अब जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो optical isomers, optical isomers in halogen derivative. ठीक है, हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं अभी जो टॉपिक है वो optical isomers in halogen derivatives. ठीक है, इसमें जो हम फर्स्ट देखने वाले हैं वो है आपका चायरल कार्बन एटम। ठीक है, अब जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो क्या है आपका, आपको हम जो टॉपिक अभी स्टार्ट करने वाले हैं optical isomerism in halogen derivatives में हम फर्स्ट देखने वाले चायरल कार्बन एटम। तो फर्स्ट मैं आपको यहाँ पे डेफिनेशन लिख देती हूँ, फिर एक्सप्लेन करती हूँ। तो जो चायरल कार्बन एटम होते हैं वो क्या होता है, when carbon atom is attached to four different atoms or groups, then it is called as chiral carbon atom. क्या कहा मैंने? चायरल कार्बन एटम क्या होते हैं? ऐसे कार्बन एटम जो चार डिफरेंट ग्रुप से अटैच हो। कार्बन की वैलेंसी तो फोर है, मतलब वो फोर बॉन्ड ही बनाएगा, बट जो फोर ग्रुप है वो क्या आने चाहिए, डिफरेंट एटम और ग्रुप्स होने चाहिए। क्या कहा मैंने? कार्बन कैसे अटैच होना चाहिए, फोर डिफरेंट एटम और ग्रुप से। देखो ये मेरा कार्बन एटम है, सपोज ये मेरा एक्स वाई जेड और यहाँ पे मैंने डब्ल्यू ले लिया। यहाँ पे देखो ये कार्बन एटम है, चारों एटम क्या है, डिफरेंट है। तो ये कैसे, कौन से कार्बन एटम है, इसको हम क्या बोलते हैं उसको, chiral carbon atom. Chiral carbon atom को हम ऐसे इंडिकेट करते हैं। चायरल कार्बन एटम को हम क्या करते हैं, सी पे ऐसे लिखते हैं। इट मीन्स ये क्या आपका, ये क्या आपका चायरल कार्बन एटम। क्लियर हुआ? चायरल कार्बन एटम के अभी अभी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म हम देख रहे हैं, हर एक टॉपिक हर एक डेफिनेशन आपको ध्यान से देखना है, ध्यान से समझना है। चायरल कार्बन एटम क्या है, क्योंकि सब एक दूसरे से लिंक है। चायरल कार्बन एटम मतलब ऐसे कार्बन एटम जिसके चारों ग्रुप क्या हो, डिफरेंट हो, डिफरेंट एटम और डिफरेंट ग्रुप हो, जिसमें carbon atom four different atom और ग्रुप से अटैच हो, वो कार्बन एटम को हम चायरल कार्बन एटम होते हैं। क्लियर? अब यहाँ पे मैं सबको कुछ एग्जाम्पल्स दे रही हूँ, वो एग्जाम्पल आप उसमें आपको शो होगा कि आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखो ये एच ओ एच, यहाँ पे सी, सी एस थ्री, यहाँ पे सी एल, ठीक है। ये एक हो गया। इसी के साथ में हमने यहाँ पे एक ले लिया है ग्रुप, यहाँ पे हम ले लिया सी, यहाँ पे सी एल है, यहाँ पे सी एल है, यहाँ पे सी एस थ्री है, यहाँ पे एच, ठीक है। और एक हमारा ग्रुप है यहाँ पे सी, यहाँ पे हमने ले लिया बी आर ले लिया, यहाँ पे हमारा सी टू एच फाइव, यहाँ पे सी एस थ्री, यहाँ पे सी एल, ठीक है। और एक हमारे ग्रुप है यहाँ पे बी आर है, यहाँ पे एफ है, यहाँ पे हमने एफ लिया, यहाँ पे सी एल लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे आपको बताना है कि कौन से चायरल कार्बन एटम है कि नहीं। मैंने क्या कहा, कार्बन एटम जो चारों डिफरेंट एटम और ग्रुप से अटैच है। तो यहाँ पे देखो ये कार्बन एटम, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे सी एस थ्री सी एल, कोई भी सेम दिख रहा है नहीं, तो ये हमारा क्या है, यस, ये चायरल कार्बन एटम है, यस। यहाँ पे आ जाओ, ये कार्बन एटम, यहाँ पे क्लोरीन है, यहाँ पे क्लोरीन है, यहाँ पे सी एस थ्री, यहाँ पे एच है, तो यहाँ पे तो क्लोरीन क्लोरीन दोनों सेम है, तो ये होगा चायरल एटम नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे देखो ये है कि आपका चायरल एटम, यहाँ पे देखो फोर, फोर ग्रुप और एटम्स क्या है डिफरेंट है, यस, ये हमारा क्या है चायरल एटम है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ब्रोमीन, यहाँ पे फ्लोरीन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ये है हमारा चायरल एटम नहीं, क्यों नहीं है, because हमको चारों ग्रुप क्या होने चाहिए, डिफरेंट चाहिए। अगर हमको सेम मिला तो वो हो गए, सेम ग्रुप क्या होते हैं, सेम ग्रुप आपके चायरल एटम नहीं होते। क्लियर हुआ आपको चायरल कार्बन एटम होते क्या है, ठीक है। चलो आगे के नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं। चायरल कार्बन एटम के बाद में हम जो करने जा रहे हैं वो है हमारा चायरल मॉलिक्यूल। वो क्या है आपका चायरल मॉलिक्यूल्स। तो पहले मैं डेफिनेशन लिख लेती हूँ यहाँ पे, फिर आपको एक्सप्लेन करती हूँ। The molecule which contain, the molecule which contain at least one chiral carbon atom is called as chiral molecules, ठीक है। मैंने क्या कहा, chiral molecules is what, the molecule which contain at least one chiral carbon atom. For example ये मेरा कोई मॉलिक्यूल है, ठीक है, ठीक है, ये कोई मॉलिक्यूल है मेरा, उसमें सपोज मेरा ये कार्बन एटम चायरल है, मतलब इसके चारों ग्रुप क्या हो गए हमारे डिफरेंट हो गए। एक मॉलिक्यूल्स के हमारे अगर ये डिफरेंट है मतलब चायरल कार्बन एटम है, तो इस मॉलिक्यूल को हम क्या बोलेंगे, चायरल मॉलिक्यूल। चायरल मॉलिक्यूल मतलब जो मॉलिक्यूल उसमें एटलीस्ट वन, मतलब वो यहाँ पे एटलीस्ट वन भी हो सकता है या तो ये वाला भी हो सकता है, ऐसा कुछ भी, पर at least one chiral carbon atom होना चाहिए, तो उसको हम बोलते हैं चायरल मॉलिक्यूल्स, ठीक है। अब आगे जो हम देखने वाले हैं वो चायरलिटी। चायरलिटी क्या होता है? Chirality means what, first definition, relationship, relationship between chiral molecule and its mirror image is called as chirality. Chirality means what? Chiral carbon आपने देखा जो चारों ग्रुप अलग होते हैं। चायरल मॉलिक्यूल मतलब ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें कोई भी एक कार्बन एटम चायरल हो। चायरलिटी क्या होता है? जो relationship between the chiral molecule and its mirror image. अब यहाँ पे देखो ये चायरल मॉलिक्यूल है, सपोज ये सी एच थ्री, यहाँ पे एच, यहाँ पे सी टू एच फाइव, यहाँ पे सी एल, ठीक है। ये एक चायरल मॉलिक्यूल है। चायरल के लिए देखो चारों ग्रुप अलग है, तो चायरल का साइन यहाँ पे लगा दो। अभी देखो बच्चों मिरर इमेज के लिए हम क्या करते हैं, ये साइन, ये है ना सिंबल है, इसको हम मिरर बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, मिरर। तो मिरर होता क्या है, सपोज ये मेरा हैंड है, ये मेरा हैंड है, ये दोनों इस पे आया, ठीक है। तो ये क्या हो गया इसका, ये दोनों एक साथ में, मतलब ये सुपर इम्पोज हुआ है। क्या हुआ, सुपर इम्पोज हुआ है, मतलब ये दोनों हाथ क्या हो रहे हैं, एक के पास एक आ रहे हैं, ठीक है। अगर ये मेरा हाथ है, ठीक है, ये मेरा हाथ है और इसमें मैंने क्या किया, ये हाथ को इसका मिरर इमेज, अगर मैंने इसका मिरर इमेज दिखा तो ये क्या हो गया, इस पे आ गया। ये मेरा एक हाथ है, इस पे मैंने ये हाथ रखा तो ये क्या हो गया, इसका मिरर इमेज हुआ, तो ये क्या हो गया, उल्टा हो गया, ठीक है, मिरर पर। ये क्या एक पूरा टोटल ये जितने फिंगर्स है वो एक के ऊपर एक आ रहे, नहीं नहीं आ रहे ना, तो ये क्या है, non super impose, non super imposable mirror है। क्यों है, यहाँ पे देखो मैंने क्या किया, आपको आप कभी भी मिरर में कुछ भी देखे हो वो क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है, राइट। जो राइट है वो लेफ्ट हो जाता है, जो लेफ्ट है वो राइट हो जाता है। तो देखो ये स्ट्रक्चर आपको देखो, ये तो आपका चायरल मॉलिक्यूल है, ठीक है, आपका C S three C two H five as it is रहेगा। जब आप इसको मिरर में देखोगे तो क्या होगा, ये क्लोरीन इधर आ जाएगा, ये हाइड्रोजन इधर आ जाएगा, उल्टा हो जाएगा, जो लेफ्ट है वो राइट हो जाएगा, जो राइट है लेफ्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखो अगर ये हैंड को मैंने मिरर में देखा तो ये क्या हो गया, हैंड ऐसे आ गया। ये हैंड को मैंने देखा तो मेरे जो मिरर में अपोजिट दिखे, और जब मैंने इसको इसके ऊपर रखा तो ये क्या हो गया, दोनों मिक्स हो रहे नहीं हो रहे, तो इसको हम क्या बोलते हैं, नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर। क्या बोलते हैं इसको हम, non super impossible mirror image. Mirror image super imposable मतलब ये, ये हाथ इसके ऊपर क्या हो रहा है, सुपर इम्पोज हो रहा है, और ऐसे ये क्या हो रहा है, हो रहा है सुपर इम्पोज नहीं, तो इसको हम बोलते हैं नॉन सुपर इम्पोज मिरर। तो इसको हम क्या बोलते हैं, non super imposable mirror image isomers. Clear हुआ आपको चायरलिटी क्या होता है, relation between the chiral molecule and its what its molecule mirror image, ठीक है। अब जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। क्या है वो, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। तो फर्स्ट इसका डेफिनेशन लिख लेते हैं। तो isomers having different arrangement of group around the, around the chiral carbon atom in three dimensional, that is 3D space, are called as optical isomers and phenomenon is called as optical isomerism. Clear हुआ मैंने क्या बोला? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म मतलब isomers having different arrangement of group around the chiral carbon atom. ऐसे भी चायरल कार्बन एटम में सारे क्या होते हैं, ग्रुप्स डिफरेंट होते हैं। In three dimensional three D space are called optical isomer. यहाँ पे देखो ये चायरल एटम है, मीन्स यहाँ पे एक्स, यहाँ पे वाई, यहाँ पे जेड, यहाँ पे डब्ल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक और चायरल मैंने एटम किया, बट मैंने क्या किया, यहाँ पे वाई कर दिया, यहाँ पे जेड कर दिया, यहाँ पे डब्ल्यू किया, यहाँ पे एक्स किया। तो यहाँ पे देखो ये कार्बन एटम पे ये फोर डिफरेंट है, ये कार्बन एटम पे ये फोर डिफरेंट है, बट ऑल ग्रुप्स देखो यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई, यहाँ पे डब्ल्यू, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे जेड है, यहाँ पे डब्ल्यू, यहाँ पे वाई है, मतलब सब क्या है, डिफरेंट है। ये क्या है, ऑल द ग्रुप्स आर क्या है, उनके अरेंजमेंट डिफरेंट है। चायरल कार्बन एटम है, चारों ग्रुप उसके अलग अलग है, बट इसको अगर three dimensional three D space में देख रहे हैं हम लोग तो उस पर क्या हो रहा है, मतलब यहाँ पे जो कार्बन एटम पे जो अपर पे आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ और है, लेफ्ट साइड में देखोगे तो कुछ और है, डाउन में देखोगे तो कुछ और है, राइट में देखोगे तो कुछ और। तो ये क्या है आपका ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, इसको आप क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। और ये जो फिनोमिनॉन है इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, और इसको हम ऑप्टिकल आइसोमर बोलते हैं और फिनोमिनॉन को हम ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म बोलते हैं, ठीक है। अभी हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वो ordinary, ordinary light. Ordinary light होते क्या है, यहाँ पे देखो बच्चों ये एक ये है और यहाँ पे देखो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये क्या है आपका, ये आपका ऑर्डिनरी लाइट है, ये क्या है आपका ऑर्डिनरी, ये आपका ऑर्डिनरी लाइट है। तो ये जो हो रहे हैं ना इसको हम बोलते हैं ऑस्किलेशन, इसको क्या बोलते हैं हम, ऑस्किलेशन। तो देखो ऑर्डिनरी लाइट में क्या हो रहा है, ऑस्किलेशन हर एक डायरेक्शन में हो रहा है, इधर भी हो रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे, हर एक, हर एक डायरेक्शन में हो रहा है, ठीक है। तो अब इसका डेफिनेशन क्या हुआ, ऑर्डिनरी लाइट में क्या हो रहा है आपका, ऑस्किलेशन क्या हो रहा है, हर एक डायरेक्शन में हो रहा है। तो ऑर्डिनरी लाइट होता क्या है, देखो the light having oscillation in all the direction, all the direction perpendicular to the, to the direction of propagation, direction of propagation of light, ठीक है, is called as ordinary light. Ordinary light means what? The light having oscillation in direction of perpendicular, uh, perpendicular to what? Direction perpendicular to what? Propagation, direction of propagation of light. It means what? Ordinary light में जो propagation, उसका जो oscillation होता है वो हर एक डायरेक्शन में होता है। क्या होता है वो? हर एक डायरेक्शन में होता है। अब जो मैं आपको बता रही हूँ वो है plane polarized light, plane पोले प्लेन पोलराइज्ड लाइट, ठीक है। तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट होता क्या है? देखो प्लेन पोलराइज्ड लाइट मतलब देखो ये इसका ऑस्किलेशन, इसका ऑस्किलेशन क्या है ये, तो जो प्लेन, प्लेन पोलराइज्ड लाइट है ना उसका जो ऑस्किलेशन है ना वो एक ही डायरेक्शन में होता है। क्या हो रहा है ऑस्किलेशन, क्या हो रहा है? एक ही डायरेक्शन। ऑर्डिनरी में क्या हो रहा है? हर एक डायरेक्शन में होता है। प्लेन पोलराइज्ड में क्या होता है? ऑस्किलेशन एक ही डायलॉग, डायरेक्शन में होता है। तो इसका डेफिनेशन देखो क्या है, the light having oscillation in one plane, in what? In one plane perpendicular to the direction of propagation of light, direction of propagation of what? Light is called as plane polarized light, और इसको हम पीपीटी भी बोलते हैं। हम इसको क्या बोलते हैं? पीपीएल, सॉरी हम इसको पीपीएल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? PPL, that is plane polarized light. Clear हुआ? ऑर्डिनरी लाइट मतलब जिसका ऑस्किलेशन हर एक डायरेक्शन में होता है। Plane polarise direction, plane polarise मतलब जिसका डायरेक्शन क्या हो, एक ही हो, एक ही डायरेक्शन पे क्या हो रहा है लाइट आपके ऑस्किलेशन क्या हो रहा है, एक ही डायरेक्शन में हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Plane polarise light. Clear हुआ? ऑर्डिनरी लाइट और प्लेन पोलराइज लाइट क्या होता है। अब यहाँ पे देखो ये हमारा ऑर्डिनरी लाइट है, ठीक है। मैंने क्या कहा, ऑर्डिनरी लाइट का क्या हो रहा है, हर एक डायरेक्शन में आपका प्रपोगेशन हो रहा है। तो अब इसको जब निकोल प्रिज्म में देखोगे, निकोल प्रिज्म में, तो वो आपको क्या दिखाएगा, ऑर्डिनरी लाइट को भी आप क्या बता रहा है, प्लेन पोलराइज लाइट करके बताएगा। मतलब वो क्या होगा, आपको एक डायरेक्शन में बताएगा, ठीक है। अगर आप इसको क्या किया आपने, अगर इसको निकेल प्रिज्म में आपने इसको देखा तो वो क्या करेगा, ऑर्डिनरी लाइट को भी आपका वन क्या कर सकता है, वो ऑर्डिनरी लाइट को प्लेन पोलराइज लाइट मतलब एक ही डायरेक्शन में आपको दिखाएगा, ठीक है। इसके बाद हम जो देखने वाले हैं वो है ऑप्टिकल एक्टिविटी। क्या देखने वाले हैं हम, ऑप्टिकल एक्टिविटी। ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होता है, फर्स्ट मैं आपको डेफिनेशन लिख के दे देती हूँ।
The property of substance by which it's rotate the plane polarized light either towards right or left is called as optical activity. Optical activity means what? Properties of substance. ऐसे प्रॉपर्टीज ऑफ सब्सटेंस वो क्या कर रहा है, जो ये आपका प्लेन पोलराइज्ड लाइट है वो कैसे होता है, उसका ऑसिलेशन एक वे में होता है, उसको क्या करता है वो आइदर राइट साइड करेगा और लेफ्ट साइड मूव करेगा। क्या कर रहा है प्लेन पोलराइज्ड को क्या कर रहा है, आइदर राइट साइड रोटेट करेगा आइदर लेफ्ट साइड रोटेट करेगा, तो उसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल एक्टिविटी। यहाँ पे देखो ये आपका प्लेन पोलराइज्ड लाइट है, that is PPL, ठीक है। तो अगर वो, वो क्या करेगा आपको आ, एक बार राइट साइड करेगा, राइट साइड इसको किया तो राइट कैसे हो गया, इधर चला गया ये, ठीक है। और एक बार वो क्या कर रहा है आपको लेफ्ट साइड कर रहा है, लेफ्ट मतलब वो ऐसे कर रहा है, लेफ्ट साइड मतलब वो लेफ्ट साइड यहाँ पे, तो ये क्या हो गया ऑप्टिकल एक्टिविटी हो गया, ठीक है। अब जो हम देखने वाले हैं वो ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड देखेंगे। क्या देखेंगे हम, optical active compound. Optical activity समझ में आ गया ना, ऐसे सब्सटेंस जो क्या कर रहे हैं आपको प्लेन पोलराइज्ड को क्या करेगा, आइदर वो उसको या आइदर वो उसको क्या करेगा राइट में रोटेट करेगा और आइदर उसको वो क्या करेगा लेफ्ट में रोटेट। अभी ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड होते क्या है, देखो the compound which rotate the plane polarized light, that is PPL, are called optical active compound, ठीक है। ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड मतलब ऑप्टिकल एक्टिविटी आपको समझा, ऐसे सब्सटेंस जो प्लेन पोलराइज को राइट और लेफ्ट में रोटेट कर रहे हैं, और कंपाउंड क्या हुआ, ऐसे कंपाउंड जो प्लेन पोलराइज को क्या कर रहे हैं रोटेट कर रहे हैं। तो वो रोटेट देखो कैसे करते हैं, वो रोटेट आपको टू टाइप में करते हैं। कैसे करते हैं आपको रोटेट, वो एक होता है डेक्स्ट्रो, एक होता है डेक्स्ट्रो रोटेटिंग और दूसरा होता है लेवो रोटेटिंग। दूसरा क्या होता है आपका लेवो रोटेटिंग, ठीक है। एक होता है डेक्स्ट्रो रोटेटिंग जिसको हम डी से इंडिकेट करते और उसको हम समटाइम प्लस से इंडिकेट करते। एक लियो होता है जिसको हम एल से इंडिकेट करते और माइनस से करते, ठीक है। अब इसका डेफिनेशन देख लो पहले। Optically, the optically active compound which rotate, which rotate plane polarized light towards what? Right side. और राइट साइड को ही हम क्या बोलते हैं, क्लॉकवाइज भी बोलते हैं ना, क्लॉकवाइज राइट साइड और clockwise is called dextro rotatory, dextro rotatory, dextro rotatory और ये लियो रोटेटरी, ठीक है। तो लियो क्या होता है, द ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड, ठीक है, which rotate plane polarized light to left side और एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, is called dextro rotatory, ठीक है। लियो को हम क्या करते हैं, डेक्स्ट्रो को हम, सॉरी ये लेवो, लेवो रोटेटरी, लेवो को हम डी और प्लस से इंडिकेट करते हैं, डेक्स्ट्रो को हम एल और माइनस से इंडिकेट। डेक्स्ट्रो मतलब क्या, देखो ये अबो प्लेन वाला, ये अगर राइट साइड में हो रहा है तो ये राइट साइड क्या आ रहा है, राइट साइड मूव हुआ तो ये क्लॉकवाइज कैसे होते हैं, राइट साइड है तो ये हमारा क्या हो गया, ये हो गया हमारा डेक्स्ट्रो, ठीक है। और ये क्या हो गया हमारा लेफ्ट साइड हो रहा है तो ये क्या हो गया लेवो, ठीक है। तो ये देखो ये क्या हो गया क्लॉक में हो रहा है और ये क्या हो रहा है आपका एंटी क्लॉक में। तो समझ में आया, ऑप्टिकल ऐसे जो प्लेन पोलराइज अगर राइट साइड में जा रहा है तो वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, अगर वो लेफ्ट साइड में जा रहा है तो वो लेवो रोटेटरी। राइट साइड मतलब आपका क्लॉकवाइज होता है, लेफ्ट साइड मतलब आपका एंटी क्लॉकवाइज। तो आपको याद रखना है, राइट हो रहा है रोटेशन तो वो डेक्स्ट्रो हो रहा है, लेफ्ट रोटेशन हो रहा है तो आपका क्या हो रहा है, लियो हो रहा है। तो दैट्स इट फॉर टुडे, आज के वीडियो के लिए। अभी जो आगे के पार्ट है हम वो अपने नेक्स्ट lecture में देखेंगे। Thank you so much. Hello everyone, हमने अपने लास्ट lecture में optical isomer in halogen derivative देखा था। उसमें हमने चायरल कार्बन एटम देखा, उसके बाद हमने चायरलिटी देखा, चायरल का मॉलिक्यूल देखा हमने, उसके साथ साथ हमने चायरल, अ, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देखा, साथ में हमने ऑर्डिनरी और, ऑर्डिनरी लाइट और प्लेन पोलराइज लाइट देखा, उसके बाद हमने ऑप्टिकली एक्टिविटी और ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड देखा, ठीक है। तो उसी के साथ आज का हम lecture अभी आगे देखते हैं, कंटिन्यू में हम देखेंगे इनांसोमर, इनान, enantiomers, okay. So first I'm going to write the definition of enantiomers. Enantiomers means what? The two non super impossible mirror image, two non superimposable mirror, uh, mirror image isomers are called as enantiomers. Clear हुआ? इनांशियोमर मतलब two non superimposable mirror image, जो क्या हो दोनों मिरर इमेज कैसा होना चाहिए, नॉन सुपर इम्पॉसिबल मिरर्स, तो उनको हम इनांशियोमर्स बोलते हैं, ठीक है। अब जो आता है वो रेसेमिक मिक्सचर होता है, रेसेमिक मिक्सचर, ठीक है। रेसेमिक मिक्सचर को आप क्या बोल सकते हो, रेसेमिक मॉडिफिकेशन बोलते हैं, ठीक है। पर हम रेसेमिक मिक्सचर ज़्यादा यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन फर्स्ट मैं लिख लेती हूँ, बाद में आपको एक्सप्लेन करती हूँ। Equimolar, equimolar mixture of, sorry, equimolar mixture of enantiomer, that is what enantiomer मतलब जो super non superimposable mirrors के क्या होते हैं, two non superimposable mirror क्या होता है, इनांशियोमर होते हैं। तो जो equivalent, uh, equimolar mixture of enantiomer that is what, dextro rotatory and what, levo rotatory, ठीक है, is called what, racemic mixture. Racemic mixture मतलब क्या होता है, रेसेमिक मिक्सचर, ठीक है। रेसेमिक मिक्सचर मतलब क्या होता है, जब भी हम रेसेमिक मिक्सचर मतलब जब भी प्लेन पोलराइज लाइट को हम क्या कर रहे हैं, अ, इन सिंपल रेसेमिक मिक्सचर मतलब इक्विमोलर क्वांटिटी ऑफ इनांशियोमर, कौन कौन से इनांशियोमर, एक डेक्स्ट्रो है और एक लेवो है। तो सपोज अगर मैंने 50% डेक्स्ट्रो लिया तो मुझे कितना लेना है, 50% व्हाट लेवो लेना है, क्यों, क्योंकि वो इक्विमोलर होना चाहिए। अगर मैंने 35% ऑफ डेक्स्ट्रो लिया है तो मुझे यहाँ पे 35% ऑफ ही लियो लेना है। तो इन दोनों को जब हम कंबाइन करते हैं ऐसे मिक्सचर को हम क्या बोलते हैं, रेसेमिक मिक्सचर। क्लियर हुआ आपको रेसेमिक मिक्सचर क्या होता है और रेसेमिक मॉडिफिकेशन मतलब equimolar mixture of what, enantiomer. Equimolar mixture of enantiomer को हम क्या बोलते हैं, रेसेमिक मिक्सचर ऑफ मिक्सचर बोलते हैं, ठीक है। अब हम जो देख रहे हैं वो क्या है, representation of configuration of molecule. Representation of configuration, configuration of what, molecule, ठीक है। देखो ये जो कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मॉलिक्यूल है हम उसको टू टाइप से रिप्रेजेंट करते हैं। एक होता है आपका Witts dash, Witts dash projection. Configuration of molecule को हम टू वे से बताते रिप्रेजेंट होते। एक है वेज, वेज डैश प्रोडक्शन, दूसरा आपका होता है फिशर प्रोडक्शन।
एक होता है आपका वेट्स डैश प्रोडक्शन, दूसरा फिशर प्रोडक्शन। तो यहाँ पे देखो वेट्स डैश प्रोडक्शन होता क्या है, सपोज ये मेरा चायरल कार्बन एटम है, यहाँ पे एक्स, यहाँ पे वाई। अब यहाँ पे ये थोड़ा सा आपको ध्यान से समझना होगा थोड़ा सा। ये सपोज मैंने यहाँ पे जेड लिया है और ये हमारा क्या है यहाँ पे डब्ल्यू है सपोज, ठीक है। तो देखो वेट सेट्स में होता क्या है, ये जो, ये जो है ना आपका, इसको हम बोलते हैं, ये क्या होता है देखो वेट सेट्स में च-, ये चायरल कार्बन एटम है, इसके चारों ग्रुप कैसे डिफरेंट है। तो देखो ये जो दो है ना, ये जो है ना आपके, वो ऑन प्लेन होते हैं। ये जो दो ग्रुप है वो क्या होते हैं, ऑन प्लेन होते हैं। ये जो ग्रुप होता है ना, ये जिसको हमने ऐसे इंडिकेट किया डार्क से, ये होता है अबोव द प्लेन, ये होता है क्या अबोव द प्लेन, और ये आपका क्या होता है बिलो द प्लेन होता है। ये क्या होता है बिलो द प्लेन। सपोज ये मेरा प्लेन है तो ये एक्स वाई क्या हो गया ऑन प्लेन हुआ, ये प्लेन में एक्स वाई ऑन प्लेन हो गया, और ये जो जेड है वो क्या है, सॉरी जेड का है अबोव द प्लेन, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, एक यहाँ पे अबोव द प्लेन हो रहा है और एक क्या पर है ग्रुप आपका बिलो द प्लेन। ये एक्स वाई मेरे प्लेन, ये कार्बन चायरल कार्बन एटम है, एक्स वाई प्लेन पे, अबोव द प्लेन कौन है जेड है, बिलो द प्लेन कौन है डब्ल्यू। तो अबोव द प्लेन को हम कैसे इंडिकेट करते हैं, ये सिंबल से। अबोव द प्लेन को हम ये सिंबल से करते हैं और इस सिंबल को हम बोलते हैं वेट्स, इसको हम क्या बोलते हैं वेट्स। और ये जो डैश है जो बिलो द प्लेन है इसको हम क्या बोलते हैं डैश, ठीक है। इससे ये साइंटिस्ट का नाम था, इससे वेट डैश प्रोडक्ट प्रोडक्शन प्रोजेक्शन बोलते हैं। क्या होता है जो ये जो कार्ब, ये जो है ग्रुप वो ऑन द प्लेन है, अबोव द प्लेन होता है उसको हम कैसे वेट से रिप्लेस, अ, रिप्रेजेंट करते हैं, और बिलो द प्लेन है उसको हम ऐसे डैश डैश करके ग्रुप को रिप्लेस करते हैं। उसका मतलब क्या है, ये ग्रुप हमारा प्लेन के बिलो है और ये ग्रुप हमारा प्लेन के अबो है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये तो था वेट स्ट्रेस प्रोजेक्शन। अब ये फिशर प्रोडक्शन प्रोजेक्शन में होता क्या है, ये हमारा चायरल कार्बन एटम है, सपोज ये एक्स वाई और ये जेड है, ये डब्ल्यू, ठीक है। ये फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला है, ये क्या है आपका फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसमें क्या होता है, जब आप इस, इसमें जब ये प्रोजेक्शन फॉर्मूला कैसे होता है, देखो ये तो आपका चायरल एटम है, बट यहाँ पे क्या हो जाता है, ये जो एक्स और जेड है ना, ये आपका क्या है अबोव द प्लेन बन जाता है, हो जाता है। क्या होता है फिशर में एक्स और जेड क्या होता है आपका above the plane. Above the plane क्यों, देखो इससे मैंने इंडिकेट किया, मैंने क्या बोला था, ये क्या होता है अबोव द प्लेन, और इसको हम लोग वेट्स, वेट्स डैश प्रोजेक्शन में हम इसको वेट्स भी बोलते हैं, ठीक है। और ये जो ग्रुप है वाई और ये डब्ल्यू, ये क्या हो जाता है बिलो द प्लेन हो जाता है। क्या हो जाता है बिलो द प्लेन, मतलब इसको हम डैश भी बोलते हैं ना, मैंने क्या बोला, फिशर प्रोजेक्शन में क्या होता है, जो एक्स एंड जेड है वो क्या हो जाता है, अभी ये एक्स एंड जेड क्या हो जाता है, ये प्लेन के ऊपर चला जाता है, अबोव द प्लेन हो जाता है, और ये वाई और डब्ल्यू क्या हो जाता है, ये बिलो द प्लेन होता है। अबोव द प्लेन को हम किससे इंडिकेट करते हैं, ये सिंबल से, इसको हम बोलते हैं वेट्स, और ये जो अबोव द प्लेन और जो बिलो द प्लेन है उसको हम क्या करते हैं, जिगजैग से करते हैं, मतलब उसको हम डैश बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, डैश बोलते हैं, ठीक है। ये था आपका कॉन्फ़िगरेशन ऑफ मॉलिक्यूल, आप कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, एक वेट्स प्रोजेक्शन से, दूसरा फिशर प्रोजेक्शन से, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब जो हम करने जा रहे हैं वो laboratory test for halo alkane और अल्काइल हैलाइड है। क्या करने हम जा रहे हैं, laboratory test for halo alkane और अल्काइल हैलाइड। हेलो अल्केन को हम क्या बोलते हैं, अल्काइल हैलाइड बोलते हैं, ठीक है। ये टेस्ट हम लैब में करने जा रहे हैं, लेबोरेटरी टेस्ट मतलब हम लैब में ये टेस्ट करते हैं, तो उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। तो देखो फर्स्ट क्या होता है, जो अल्काइल हैलाइड होता है, अल्काइल ये क्या हमारा अल्काइल हैलाइड है, ठीक है। ये पॉजिटिव चार्ज होता है, यहाँ पे हैलाइड नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। यहाँ पे एक ओ एच माइनस आता है, ओ एच माइनस एक क्या होता है यहाँ पे सब, यहाँ पे एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा है, वो यहाँ पे क्या होता है, ये जो ओ एच है ना, ये क्या करता है, ये जाके आर के साथ पे सब्सटीट्यूट हो जाता है। आर को क्या करता है, वो एक्स को रिप्लेस करता है, और ओ एच क्या करता है, एक्स की जगह पे जाता है। मैंने क्या किया, ओ एच ने क्या किया, एक्स को रिप्लेस किया, एक्स यहाँ पे चला गया, यहाँ क्या बचा, ओ एच, यहाँ के पे क्या बचा, ओ एच। क्या बोला मैंने, ये एक्स यहाँ से चला गया और ओ एच आके इधर आ गया। It means इसको हम सब्सटीट्यूशन रिएक्शन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ओ एच क्या हो रहा है, सब्सटीट्यूट हो रहा है एक्स के प्लेस पे, और ओ एच ने क्या किया, एक्स को रिप्लेस किया। या, या तो ओ एच यहाँ पे सब्सटीट्यूट हो रहा है बोलो, या तो ओ एच ने क्या किया, एक्स को रिप्लेस किया। तो ये कैसा रिएक्शन है यहाँ पे, ये है सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। ये कौन सा सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन मतलब the reaction, the reaction, the group attached to carbon atom is what? It is substituted by or replaced by what? Another group is called as substitution reaction. समझ में आया क्या बोल रहे हैं? मतलब ये जो ग्रुप है ये ग्रुप को रिप्लेस कर रहा है और वहां पे जाके सब्सटीट्यूट हो रहा है, ठीक है। तो इसको सब्सटीट्यूशन रिएक्शन बोलते हैं। अब सेकंड पॉइंट क्या है, देखो हम देखेंगे solution of सिल्वर नाइट्रेट। ये सब क्या है, लेबोरेटरी टेस्ट कर रहे हैं हम, ठीक है, laboratory test of halo alkane और अल्काइल हैलाइड। तो सेकंड क्या है, solution of silver, silver nitrate is taken. क्या करेंगे हम, सिल्वर नाइट्रेट का सोल्यूशन लेंगे। तो यहाँ पे देखो जो ये सिल्वर नाइट्रेट का सोल्यूशन लेने पे क्या होता है, जो ए जी प्लस है ना वो हैलाइड, हैलाइड पे माइनस होता है, सिल्वर क्या है मेटल, इस पे क्या हो रहा है प्लस हो रहा है, हैलाइड पे क्या हो रहा है यहाँ पे माइनस हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या देता है आपको, ये ए जी एक्स देता है और ये प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है, पीपीटी फॉर्म करता है। पीपीटी को हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। देखो जब भी एरो नीचे होता है it means PPT. Gas के लिए हम एरो ऊपर यूज़ करते हैं, पीपीटी के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, एरो। यहाँ पे क्या होता है, ए जी एक्स फॉर्म हो रहा है एज अ पीपीटी, और ये पीपीटी का कलर क्या होता है, white PPT, means white colour. और समटाइम कोई पीपीटी आपको येलो कलर, येलो पीपीटी भी फॉर्म होता है। या आपको वाइट पीपीटी, येलो पीपीटी, जो पीपीटी का कलर होता है ना उससे आपको पता चलता है कि आपने कौन सा हेलोजन ग्रुप लिया है, ठीक है। जो वाइट और येलो पीपीटी जो भी फॉर्म होता है ना उससे हम लैब में पता चलता है कि ये कौन से कलर का हेलोजन, मतलब ये जो कलर है वो कलर से हम उसको क्या बताएंगे कि इसमें क्लोरीन है, इसमें क्लोरीन है, ठीक है। पीपीटी के कलर से हम क्या करेंगे, आपके लैब में हम बताते हैं कि जो भी आपका हेलोजन ग्रुप हमने लिया है कि वो क्लोरीन है, ब्रोमीन है कि आयोडीन है, ठीक है। ये था आपका laboratory test for halo alkane, ठीक है। आगे देखते हैं हम आगे, इसके बाद क्या है, इसके बाद है देखो अभी हम न्यूक्लियोफाइल अटैक करा रहे हैं। क्या करा रहे हैं हम, न्यूक्लियोफाइल अटैक। तो देखो ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल है, उसको हम क्या कर रहे हैं, हम अल्काइल हैलाइड। तो ये देखो ये सपोज ये क्या हमारा अल्काइल हैलाइड है, ठीक है। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे क्या है हैलाइड का नेगेटिव है, तो यहाँ पे कार्बन पे पॉजिटिव आ जाएगा। तो देखो ये न्यूक्लियोफाइल अटैक कैसे होता है, ये हेलोजन यहाँ से निकलेगा, ये बॉन्ड तोड़ के हेलोजन क्या हो रहा है यहाँ पे, हेलोजन यहाँ पे बॉन्ड तोड़ के निकल रहा है, ठीक है। तो ये बॉन्ड तोड़ के गया तो ये न्यूक्लियोफाइल क्या किया, ये यहाँ पे आके अटैच हो गया ना, उसको जगह मिल गया अटैच होने का। तो ये क्या किया यहाँ पे एन यू मतलब न्यूक्लियोफाइल आपका अटैच हो क्या हो गया, अल्काइल ग्रुप में से अल्काइल हैलाइड, ये हमारा क्या है अल्काइल हैलाइड है, ठीक है। यहाँ के अल्काइल हैलाइड से ये ग्रुप क्या हो रहा है, यहाँ से हैलाइड ग्रुप निकल रहा है, तो न्यूक्लियोफाइल को जगह मिल गया ना, ये चला गया तो न्यूक्लियोफाइल चुपचाप आके कार्बन के पास आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं आपको कुछ, अ, रिएक्शन बता रही हूँ। यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल है, यहाँ पे मैंने फर्स्ट ले लिया आयोडीन, मतलब मैं आपको different type of alkyl halide लेके दिखा रही हूँ। यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल है, फिर मैंने यहाँ पे सपोज मैंने यहाँ पे ले लिया ब्रोमीन और यहाँ पे एक न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल है और यहाँ पे हमने ले लिया है क्लोरीन, ठीक है। हमने तीन चीज़ ली है, न्यूक्लियोफाइल अल्काइल आयोडाइड लिया है हमने, अल्काइल ब्रोमाइड लिया, अल्काइल क्लोराइड लिया। अब देखो न्यूक्लियोफाइल अटैक तो सिमिलर ही होना है, क्या होना है, आयोडाइड क्या कर रहा है यहाँ से क्या हो रहा है निकल जा रहा है, आयोडाइड क्या किया यहाँ से निकल गया, तो आयोडाइड निकला तो ये जगह खाली हो गया, तो न्यूक्लियोफाइल ने दिमाग लगाया कि तू निकल रहा है तो मैं आके यहाँ पे कार्बन के पास में अटैच हो जाऊँगा। तो ये कैसे आएगा कार्बन के पास, न्यूक्लियोफाइल इधर आ गया, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी ये ब्रोमाइड क्या आयन माइनस है, ब्रोमाइड क्लोराइड माइनस, यहाँ पे भी ब्रोमाइड निकला, ठीक है भाई, ब्रोमाइड यहाँ पे निकलो, न्यूक्लियोफाइल को क्या मिला, न्यूक्लियोफाइल को जगह मिल गया, वो आके इधर अटैच हो गया। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका क्लोराइड आयन निकल रहा है, तो न्यूक्लियोफाइल ने क्या किया, न्यूक्लियोफाइल ने भी यहाँ पे आके अटैच कर दिया, जो जो निकल रहा है न्यूक्लियोफाइल को मौका मिल रहा है उसमें आके अटैच होने का। तो यहाँ पे देखो जो आयोडीन है ना वो इजीली ब्रेक करता है बॉन्ड, क्या करता है आयोडीन, क्या करता है, इजीली बॉन्ड ब्रेक करता है, बॉन्ड ब्रेक करता है अल्काइल ग्रुप के साथ। तो ये जो रिएक्शन होता है ना ये बहुत फास्टेस्ट रिएक्शन है। जो न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है अल्काइल आयोडाइड में, तो मैंने क्या बोला, आयोडीन इजीली बॉन्ड ब्रेक करता है, तो ये न्यूक्लियोफाइल बहुत फास्ट रिएक्शन, मतलब तुरंत आके इसमें अटैक हो जाता है, तुरंत आके इसमें अटैच होता है, तो ये फास्टेस्ट रिएक्शन है। क्यों फास्टेस्ट रिएक्शन है, क्योंकि इजीली आयोडीन का होता है बैंड बॉन्ड ब्रेक करता है। फिर ये जो ब्रोमीन रिएक्शन है वो फास्ट रिएक्शन है, मतलब फास्टेस्ट मतलब जैसे निकला नहीं कि अटैच हो गया, फास्ट मतलब ब्रोमीन यहाँ से निकला, वहाँ से आके न्यूक्लियोफाइल ने अटैक कर दिया, ठीक है। क्लोरीन जो होता है वो बहुत, मतलब क्लोरीन को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है बॉन्ड ब्रेक करने को, तो ये कैसे रिएक्शन होते हैं, स्लो रिएक्शन। समझ में आया? आयोडीन क्या होता है, इजीली बॉन्ड ब्रेक कर देता है। ब्रोमीन क्या होता है, फास्ट रिएक्शन देता है, मतलब वो उससे थोड़ा सा, और ये भी क्या करता है इजीली, मतलब वो भी दे देता है, बॉन्ड ब्रेक कर देता है। क्लोरीन को टाइम लगता है। तो अगर आप रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन देखोगे यहाँ पे, रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, तो यहाँ पे देखो रेट किसका ज़्यादा है, ऑब्वियसली अल्काइल आयोडाइड क्या हुआ, सबसे ज़्यादा फास्ट रिएक्शन दे रहा है अल्काइल आयोडाइड है। उसके बाद किसने दिया, ब्रोमीन ने दिया, उसके बाद किसने दिया, क्लोरीन ने दिया। क्लियर हो rate of reaction, substitution reaction alkyl iodide में सबसे ज़्यादा है, फिर ब्रोमाइड में, फिर क्या आ गया क्लोराइड में। क्यों? क्योंकि आयोडीन इजीली बॉन्ड ब्रेक करता है, फिर ब्रोमीन करता है और बाद में क्लोरीन सबसे स्लो करता है, ठीक है। ये क्लियर हुआ आपको। अब जो हम करने जा रहे हैं वहाँ पे अभी एक चार्ट में आपको बताने वाली हूँ रिएक्शंस के। ये चार्ट आपका बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है, तो इसको ज़रा ध्यान से आप देखना। ये चार्ट कैसा है यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका है अल्काइल हैलाइड, ठीक है। यहाँ पे मैंने अल्काइल हैलाइड लूँगी, यहाँ पे मैं उसकी रिएजेंट डालूँगी, ठीक है। और यहाँ पे हमारा क्या होगा, सब्सटीट्यूशन प्रोडक्ट मिलेगा हमें। तो देखो यहाँ पे ये चार्ट है, ये चार्ट में मोस्ट ऑफ रिएक्शन कवर्ड है, तो ये चार्ट एकदम ध्यान से देखो। यहाँ पे आर एक्स है, ठीक है, और हमारा रिएजेंट है इधर एन ए ओ एच, ठीक है।
तो आर एक्स और रिएजेंट हमारा एन ए ओ एच है। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, जो एक्स है वो एक्स क्या करता है, ये एक्स एन ए के साथ बॉन्ड बना के एन ए एक्स बन के क्या हो रहा है, निकल जा रहा है। ये एक्स ने एन ए के साथ बॉन्ड बना के एन ए एक्स बन के निकला, बचा कौन, आर बचा, इधर ओ एच बचा, तो आर ओ एच क्या हो गया, इधर आके अटैच हो गया, ठीक है। तो ये हमें क्या मिला, अल्कोहल मिला, ठीक है। सेकेंड रिएक्शन देखो, आर एक्स प्लस यहाँ पे मैं ले रही हूँ N A O R dash, R X plus N A O R dash. मैंने क्या बोला, हेलोजन ने क्या किया, सोडियम के साथ में एन एक्स बना के निकल गया, बचा कौन, यहाँ पे आर बचा, ये निकल गया। अब डायरेक्टली इधर कौन आ गया, ओ आर डैश, ये क्या हो गया आपका ईथर आ गया। ये ईथर है ना, bond O bond O bond ether होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये रिएक्शन देखो, आर एक्स प्लस यहाँ पे हमने R dash C double bond O bond O A G ले लिया। अब यहाँ पे याद रखो जो सिल्वर, यहाँ पे क्या हो रहा है आपका, देखो यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। पहले ये रिएक्शन देख लो। यहाँ पे भी क्या हो रहा है आपका, जो ए जी है वो ए जी क्या कर रहा है, यहाँ के एक्स के साथ में ए जी एक्स बन के निकल जा रहा है। तो यहाँ पे क्या बचा, ये आर एज it is बचा। उसके बाद आपको ये कैसे आप हो जाएगा, ये हो जाएगा, सपोज यहाँ से ए जी गया तो यहाँ पे क्या आ गया, O C double bond O R dash. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो या आप इसको डायरेक्टली आप इसको ये वे में लिखो, आर यहाँ से ये ए जी निकला, फिर ये ओ इधर कनेक्ट हुआ, C double bond O R dash, जो जहाँ से निकल रहा है उसके प्लेस पे वो यहाँ पे क्या हो रहा है, अटैच हो रहा है, ठीक है। अभी जो फोर्थ रिएक्शन है वो आर एच एक्स और N S three, N S three और इसको हम बोल सकते हैं ये क्या होता है, अल्कोहलिक एन एस थ्री, ठीक है, अल्कोहलिक एन एस थ्री। तो मैं एन एस थ्री को N S two bond H भी लिख सकती हूँ। एन एस थ्री को मैं क्या करूँ, N S two bond H लिख रही हूँ। अब यहाँ पे देखो ये एक्स है वो एच है, ये एच एक्स बन के निकल गए। क्या बोला मैंने, ये एक्स और ये एच, एच एक्स बन के निकल गए, बचे कौन, एन एस टू आर, तो ये हो गया हमारा आर एन एस टू। तो ये क्या हो गया हमारा आर एन एक्स टू, इनको हम अमाइन ग्रुप बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अमाइन ग्रुप, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आर एक्स है प्लस यहाँ पे मैंने के सी एन लिया, ठीक है, आर एक्स से के सी एन लिखा, तो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, ये और ये के एक्स बन के निकल गया, बचा कौन, आर और C N. R C N is what, cyanide ना, R C N is what your alkyl, alkyl आपका अल्काइल है, ये साइनाइड ग्रुप है, ठीक है। आपका क्या हो गया, आर, आर एक्स को मैंने किसके साथ किया, के सी एन के साथ में रिएक्ट किया, तो क्या मिला आपका, अल्काइल साइनाइड, ठीक है। आगे के रिएक्शन देखेंगे हम। आर एक्स को ही मैंने किसके साथ रिएक्ट किया, ए जी सी एन के साथ रिएक्ट किया। तो यहाँ पे देखो बच्चों, जो सिल्वर होता है ना, वो अट्रैक्ट करता है किसको, सिल्वर अट्रैक्ट करता है नाइट्रोजन को, मतलब वो क्या है, इस दोनों में स्ट्रॉन्ग है। सिल्वर किसको अट्रैक्ट करता है, नाइट्रोजन को, ठीक है। तो जब यहाँ से ए जी एक्स, यहाँ पे एक्स और यहाँ पे सिल्वर, अगर ए जी एक्स बन के यहाँ पे निकल रहा है, ठीक है, तो अब यहाँ पे कौन बचा, आर सी एन बचा। बट मैंने क्या बोला, यहाँ पे के आया था तो आपने डायरेक्टली are को सी एन लगा दिया, बट यहाँ पे कौन है, के नहीं, यहाँ पे सिल्वर है। सिल्वर क्या कर रहा है, नाइट्रोजन को अट्रैक्ट करता है। तो अगर ये दोनों निकल गए तो आर के साथ में क्या हो गया, सिल्वर को सबसे ज़्यादा कौन, आ, किसको मानता है वो, कार्बन के नाइट्रोजन को, नाइट्रोजन को, तो ये हो गया एन सी, और इसको R bond N triple bond C भी आप इसको बोल सकते हैं, इसको आइसोसाइनाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अल्काइल, अल्काइल आइसोसाइनाइड, ठीक है। समझ में आया मैंने क्या बोला? यहाँ पे देखो, यहाँ पे के सी एन लिया तो के और एक्स निकल गए, आर के अल्काइल के साथ साइनाइड ग्रुप आ गया। बट जब हम सिल्वर लेते हैं तो सिल्वर क्या होता है, नाइट्रोजन को अट्रैक्ट करता है। सिल्वर ने तो एक्स के साथ निकल गया तो वो सी एन को बोले, कार्बन को बोलेगा पहले आने, नहीं, वो बोलेगा पहले नाइट्रोजन जाके अल्काइल के साथ में अटैच हो जाए, ठीक है। अब देखो R X plus K O N double bond, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिएक्शन क्या होता है, यहाँ पे एक्स और के क्या हो रहा है आपका, यहाँ पे के एक्स बन के निकल गया। अब बचा क्या, आर बचा, और यहाँ पे क्या बचा आपका O N double bond O, ठीक है, आपका एक्स निकल गया। अब ये वाला रिएक्शन देखो, आर एक्स प्लस यहाँ पे मैंने A G O N double bond O लिया। अब यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे सिल्वर है, तो ये तो ए जी एक्स तो निकल गया, बट मैंने क्या बोला था, जब भी सिल्वर आता है तो वो क्या करता है, नाइट्रोजन को अपने पास रखता है। तो ये वाला स्ट्रक्चर देखो कुछ इस तरीके से बनेगा, कुछ इस तरीके से ये वाला स्ट्रक्चर बनेगा। यहाँ पे ध्यान से देखना, ऑक्सीजन और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा। क्यों ऐसे स्ट्रक्चर बना, मैंने क्या बोला, जब भी सिल्वर आया तो सिल्वर तो हेलोजन को लेके निकल गया, बट सिल्वर को कौन चाहिए, उसको नाइट्रोजन चाहिए। तो अल्काइल ग्रुप के बाद वो पहले नाइट्रोजन को लाएगा, बाद में बाकी बॉन्ड को लाएगा। तो ये क्या हो गया, नाइट्रोजन यहाँ पे आ गया बॉन्ड हो। ये वाला रिएक्शन में मोस्ट ऑफ आप लोग गलती करोगे ये दोनों रिएक्शन पे, ठीक है। यहाँ पे आइसोसाइनाइड क्यों बन रहा है, क्योंकि ये सिल्वर निकल रहा है, सिल्वर आया तो कभी भी नाइट्रोजन को अल्काइल देना है। इधर भी ग्रुप में नाइट्रोजन है, सिल्वर है, सिल्वर निकला तो हमें अल्काइल को कौन देना है, नाइट्रोजन देना है, ठीक है। क्लियर हुआ आपको? ये कुछ रिएक्शन थे जो मैंने इस चैप्टर के आपको पूरे एक टेबल बना के दिया, और ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। It is what very very, आप इसको बोल सकते हो very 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 I am P. मतलब ये चार्ट अगर आपने कर लिया ना पूरा रिएक्शन का, तो आपको ये क्या होगा, आगे बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो ये अभी आगे का पार्ट हम देखते हैं इसके बाद। अभी जो हम करने जा रहे हैं, आपके जो आपके क्वेश्चंस ऐसे आ रहे हैं जो हम कर रहे हैं, जैसे हाउ, ये आपके बुक के ही क्वेश्चन है, how will you convert, ठीक है, how will you convert, आपको फर्स्ट बोला है ethyl chloride into ethanol, ठीक है। इथेनॉल को हम इथेनॉल भी बोलते हैं, हम इथेनॉल को इथाइल अल्कोहल भी बोलते हैं, ठीक है। आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, how will you convert ethyl chloride to ethanol. तो चलो इथाइल क्लोराइड ले लो, C H two C H three C H two C L, ठीक है। इथाइल क्लोराइड को जब हम एन ए ओ एच के साथ रिएक्ट करते तो क्या होता है, जो सी एल ए और एन ए है दोनों एन ए सी एल बन के क्या होते हैं, निकल जाते हैं। बचा कौन, सी एच थ्री, इधर कौन बचा, C H three C H two, यहाँ से सी एल गया, यहाँ से एन ए गया, तो ये ओ एच क्या करेगा, इनके साथ आ जाएगा। तो ये क्या है आपका इथाइल अल्कोहल, और इसको ही हम क्या बोलते हैं, ethanol. Sometime they will ask you, sometime they will ask you how you convert ethyl chloride to ethyl alcohol, और sometime ethyl chloride, uh, chloride to ethanol. तो आपको दोनों नाम पता होना चाहिए। क्या आपका, ये आपका इथाइल क्लोराइड है, देखिए ये सोडियम हाइड्रोक्साइड। सेकंड आपका क्वेश्चन है N propyl, N propyl chloride into propane one ol, और उसको ही हम प्रोपाइल अल्कोहल भी बोलते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है आपको एन प्रोपाइल क्लोराइड। चलो एन प्रोपाइल क्लोराइड, अ, इधर स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं, C H three C H two C H two C L, ठीक है। अगेन हम इसको किससे रिएक्ट करेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड से, जिससे एन ए सी एल हमारा यहाँ से निकल जाएगा, एन ए सी एल निकलेगा और ओ एच यहाँ पे आके अटैच हो जाएगा अल्काइल ग्रुप में। तो C H three C H two C H two O H, तो ये क्या हो गया आपका, इसको हम बोलते हैं प्रोपेन वन ऑल, ठीक है, प्रोपेन वन ऑल, ठीक है। ये हो गया। अब ये दो टाइप का आपको मैंने रिएक्शन बताया कि आप ये दोनों को कैसे कन्वर्ट करोगे। अब जो हम करने जा रहे हैं वो थर्ड है आपका, how will you convert, sorry, how will you convert, first आपका है ethyl chloride into ethyl methyl ether, ठीक है। इसने क्या बोला आपको, how will you convert ethyl chloride, तो चलो इथाइल क्लोराइड ड्रॉ करो, ठीक है। इसको आपको क्या करना है, इथाइल मिथाइल ईथर बनाना है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो इथाइल क्लोराइड है ना वो N A O C H two, that is sodium methoxide बोलते हैं, मिथॉक्साइड। इथाइल क्लोराइड इधर सोडियम मिथॉक्साइड के साथ में क्या होगा, हम इसको हीट करेंगे। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, ये जो सोडियम है वो तो एन ए सी एल को ही लेके जाने, सी एल को लेके जाने वाला है, तो एन ए सी एल यहाँ से निकल गया, बचा कौन, C H three C H two as it is है, एन ए चला गया, तो अब यहाँ पे क्या बचा, O bond C H three. अब ध्यान से देखो यहाँ पे क्या है, इथाइल ग्रुप है, यहाँ पे क्या है, मिथाइल ग्रुप है, और ये क्या है आपका इथर है, bond O means what, ether, ठीक है। क्लियर हुआ ये मैंने कैसे कन्वर्ट किया। अभी जो सेकंड आपका है वो है ethyl chloride into डाई इथाइल ईथर, ठीक है। और इसको हम क्या बोल सकते हैं, इथाइल इथाइल ईथर भी बोल सकते हैं, ठीक है। चलो इथाइल क्लोराइड ले लो, C H three C H two C L, ठीक है। अब आपको डाई इथाइल ईथर बोला है, तो यहाँ पे तो क्या था आपका, यहाँ पे आपने मिथॉक्साइड लिया क्योंकि आपको इथाइल मिथाइल बोला था, आपको डाई इथाइल बोला है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सोडियम, यहाँ पे मिथॉक्साइड लिया है, तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे C H two C H three that is sodium ethoxide ले लेंगे, क्योंकि हमें क्या चाहिए, डाई इथाइल चाहिए ना। मैं बताती देखो क्या आता है, सोडियम इथॉक्साइड हमने लिया, ठीक है। यहाँ पे देखो ध्यान से, अभी क्या हो रहा है, एन ए सी एल तो हमारा निकल रहा है, एन ए सी एल तो हमने निकाल दिया, ठीक है। प्लस ये देखो ये एन ए सी एल निकला, यहाँ से बचा कौन, ये ग्रुप ओ और ये ग्रुप, तो ये देखो दोनों इथाइल इथाइल ग्रुप हमारा आ रहा है, इसलिए हमने इस बार क्या लिया है, यहाँ पे हमने यहाँ पे लिया है इथॉक्साइड, तो ठीक है, ये हो गया हमारा डाई इथाइल ईथर। क्लियर हुआ हमने कैसे कन्वर्ट किया, हमने यहाँ पे सोडियम मिथॉक्साइड लिया जिससे इथाइल मिथाइल ईथर मिला, दूसरे में हमने सोडियम इथॉक्साइड लिया जिससे हमें डाई मिथाइल ईथर मिला, ठीक है। अब जो हम देख रहे हैं वो how will you convert, how will you convert, first है आपका ethyl chloride into ethyl acetate, ठीक है। और इसी को इथाइल एसीटेट को ही हम क्या बोलते हैं, और इथाइल मिथाइल एस्टर, ठीक है। यहाँ पे देखो इथाइल क्लोराइड मतलब C H three C H two C L, ये हमारा इथाइल क्लोराइड है। एसीटेट बनाना है तो हम क्या लेंगे, A G O C double bond O C H three, ठीक है। ये हम क्या लेंगे, एसीटेट बनाना है, इसके लिए हमने ये फॉर्म लिया। अब यहाँ पे ए जी एन सी एल तो हमारा जा रहा है, ए जी एन सी एल तो निकल गया, बचा कौन, यहाँ पे C H three C H two बचा, यहाँ पे ओ आया, यहाँ पे C double bond O C H three आया। ये क्या आपका इथाइल एसीटेट है, ये आपका क्या इथाइल एसीटेट है और इथाइल मिथाइल एस्टर है, ठीक है। अभी जो इसका बी है वो क्या है, ओके इसमें ये किए। अभी आपका जो सेकंड है वो क्या है, how, how will you convert ethyl chloride, ethyl chloride into ethyl, ethyl cyanide, okay. How will you convert ethyl chloride to ethyl cyanide, और you can say it propanenitrile, propanenitrile, ठीक है। How will you convert ethyl chloride to ethyl cyanide और propanenitrile. Ethyl chloride is what, C H three C H two C L, ये हमारा ethyl chloride. When we react it K C N, K C N के साथ रिएक्ट किया तो क्या हो रहा है, <coughs> सॉरी के सी एन यहाँ से चला गया, अब बचा कौन, C H three C H two C N, C N is nothing but cyanide.
Sorry, this is what ethyl cyanide, ठीक है, this is what ethyl cyanide, ठीक है। अभी जो आपका एक रिएक्शन है वो है आपका how will you convert ethyl chloride into ethyl iso isocyanide, ठीक है। यहाँ पे देखो आइसोसाइनाइड मतलब एनसी ग्रुप ना, आइसोसाइनाइड मतलब एनसी ग्रुप, ओके। तो ये हो गया ethyl chloride C H two C H two C L, ठीक है। यहाँ पे देखो when we react with silver cyanide A G C N, तो क्या हो रहा है ये ए जी और क्या हो रहा है यहाँ पे ए जी सी एल तो निकल रहा है। अब आप क्या करोगे, ये C H three C H two है, आपने क्या किया ये दोनों निकल गया तो ये ग्रुप डायरेक्टली आप यहाँ सी एन लिख लोगे। लेकिन मैंने आपको क्या बोला था कि ए जी क्या होता है, ए जी होता है टूवर्ड्स करता है नाइट्रोजन। जब भी नाइट्रोजन आया तो ए जी निकलेगा और नाइट्रोजन को किसको दे देगा, पहले अल्काइल ग्रुप को नाइट्रोजन देगा, तो ये हो जाएगा आई सी, ये हो गया आपका इथाइल आइसोसाइनाइड। क्लियर हुआ ये रिएक्शन? आप मोस्ट ऑफ टाइम आप लोग गलती कर दोगे, पर आपको याद रखना है ए जी क्या होता है, नाइट्रोजन के टूवर्ड्स होता है, अट्रैक्ट करता है उसको, अट्रैक्शन है उसका। तो ए जी क्या किया, अगर क्लोरीन को लेके निकला तो ये नाइट्रोजन पहले इधर आएगा फिर कार्बन आएगा, ठीक है। के सी एन में ऐसा कुछ नहीं है, के सी एल निकल गया उसको कुछ नहीं फर्क किया, उसने सी एन क्या किया डायरेक्टली इथाइल को दे दिया, तो वो क्या हो गया आपका यहाँ पे साइनाइड बन गया। तो ये थे आपके कुछ, मैंने आपको यहाँ पे रिएक्शन बताया कि how you convert ethyl chloride to this, okay. उसके पहले मैंने आपको एक चार्ट बताया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूरा आप कर लोगे तो आपका ऑर्गेनिक पार्ट इसमें हाइड्रो Halogen Derivative आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको मार्क्स फुल गेन करने का आपको यहाँ पे चांसेस है। तो that's it for today, thank you so much. Hello everyone, हमने अपने लास्ट लेक्चर पे अल्काइल हैलाइड के आपको मैंने बहुत सारे रिएजेंट के साथ में रिएक्ट करके बताया कि क्या-क्या आपको सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन प्रोडक्ट मिलते हैं। उसके साथ साथ हमने laboratory test of alkyl halide भी किया कि लैब में हम अल्काइल हैलाइड का टेस्ट कैसे करते हैं। तो आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो बहुत वेरी वेरी मीन्स आप बोल सकते हो वेरी इंपॉर्टेंट है, यह आपको हंड्रेड परसेंट आपको आपके बोर्ड एग्जाम में पूछेंगे। That is what S N one mechanism, ठीक है। ये आपको श्योर है, आपको इस, इस जो चैप्टर से आपको एस एन वन मैकेनिज्म और एस एन टू मैकेनिज्म, ये दो मैकेनिज्म होते हैं अल्काइल हैलाइड Halogen Derivative में, ये दोनों में से एक ना एक तो आपको कंफर्म पूछेगा, या तो एस एन वन पूछेगा या तो एस एन टू मैकेनिज्म। तो ये आपको याद करना ही, याद रखो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको मैं आपको बताती हूँ बहुत ईजी वे से आपको अच्छे से समझेगा। तो देखो जो एस एन वन है तो एस एन वन मैकेनिज्म को आप ऐसे मत लिखना, ठीक है, आप ऐसे भी मत लिखना। इसको कैसे लिखते हैं हम, एस यहाँ पे नीचे एन और यहाँ पे वन, ये एस एन वन मैकेनिज्म लिखते हैं, ठीक है। तो जो एस एन वन मैकेनिज्म है उसको ही हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं अल्केलाइन Hydrolysis of what, tertiary bromide, ठीक है। समटाइम आपको डायरेक्टली बोलेगा नहीं S N one mechanism, sometime they will ask you alkali hydrolysis of tertiary bromide. अब ये आया तो आप भूल गए कि अरे ये तो एस एन वन मैकेनिज्म है, इसके लिए मैंने आपको यहाँ पे दूसरा नाम लिख के दिया है, tertiary hydrolysis of, sorry alkaline hydrolysis of tertiary bromide को ही हम एस एन वन मैकेनिज्म बोलते हैं। आपको एग्जाम में बहुत रेयरली एस एन वन पूछे कि कभी कभार they will ask you alkaline hydrolysis of tertiary bromide, तो आपको क्लिक होना चाहिए alkaline hydrolysis of tertiary bromide is nothing but the S N one mechanism, ठीक है। तो चलो पहले मैं आपको इसका रिएक्शन बता दूँ क्या है हाइड्रोलिसिस ऑफ टर्शरी ब्रोमाइड, ठीक है। मैंने यहाँ पे टर्शरी ब्रोमाइड ले लिया, ये हमारा टर्शरी ब्रोमाइड, ठीक है। This is what tert butyl bromide आप इसको बोल सकते हो, या आप इसको टर्शरी ब्रोमाइड भी आप बोल सकते हो। तो ये क्या हमारा यहाँ पे, ये हमारा सबस्ट्रेट, क्या है ये हमारा सबस्ट्रेट, ठीक है। और यहाँ पे मैंने एक न्यूक्लियोफाइल लाया, एस एन वन में क्या कर रही हूँ, मैकेनिज्म आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। ये हमारा क्या है, hydrolysis of tert butyl sorry tertiary bromide है ना, टर्शरी ब्रोमाइड। तो ये हमने ले लिया, टर्शरी ब्रोमाइड लिया। यहाँ पे हमने क्या किया, ये न्यूक्लियोफाइल है, ये ओ एच माइनस क्या हमारे पास एक न्यूक्लियोफाइल है। तो देखो यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल कैसे अटैच होता है, ये जो बी आर है, बी आर है ना, वो क्या होता है, बी आर यहाँ पे बी आर माइनस बन के निकल जाता है, ठीक है। बी आर क्या किया यहाँ पे, बी आर ने पहले बॉन्ड ब्रेक किया, बी आर अपना बी आर माइनस बन के निकल गया। तो अब यहाँ पे जगह खाली हो गया, तो ये न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, ये यहाँ पे आके अटैच हो जाएगा। तो ये हो जाएगा सी सी एस थ्री, यहाँ पे C S three, B R के जगह पे क्या आ गया आपका, ओ एच आ गया, बी आर यहाँ से निकल गया तो ओ एच क्या क्या यहाँ पे, तो ये आपका हो गया टर्ट, टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल, ठीक है। यहाँ पे ना मैंने एक चीज़ लिखना भूल गई, ये tertiary butyl bromide, this what tertiary butyl bromide, ठीक है। ये क्या है, टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल। ये आपका क्या मिला, आपको प्रोडक्ट मिला। क्या क्या हमने एस एन वन मैकेनिज्म लिया, उसी को क्या बोलते हैं, hydrolysis of tert butyl bromide, okay. इसी टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड के हाइड्रोलिसिस को हम एस एन वन मैकेनिज्म बोलते हैं। हमने टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड लिया, हम वो क्या हमारा सबट्रैक्ट है, यहाँ पे क्या हमारा वो सबट्रैक्ट है, उसमें हमने न्यूक्लियोफाइल ऐड किया, that is O H minus हमारा न्यूक्लियोफाइल। तो क्या हो रहा है, टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड से ये जो ब्रोमीन ग्रुप है वो निकल जा रहा है, तो ब्रोमीन निकला तो न्यूक्लियोफाइल को जगह मिल गया, न्यूक्लियोफाइल ने क्या किया, इस पर आके अटैच कर दिया, तो आपको क्या दिया, टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल प्रोडक्ट दिया। तो यहाँ पे देखो एस एन वन रिएक्शन होता क्या, डेफिनेशन देखो, the reaction in which tert butyl bromide react with hydroxide ion react with what? Hydroxide ion, that is OH minus ion, to form, to form what? Tert butyl alcohol, ठीक है। इसे is called what is called SN1 mechanism, और इसको हम रिएक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने? The reaction in which what the tert butyl bromide react with a nucleophile, that is what here nucleophile is what hydroxide, hydroxide ion. ये हाइड्रोक्साइड आयन से टर्ट ब्यूटाइल, अ, ब्रोमाइड रिएक्ट कर रहा है तो आपको क्या दे रहा है? टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल। इसी को हम क्या बोलते हैं? एस एन वन मैकेनिज्म, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एस एन वन का भी ये क्या है, ये एस एन वन का सिंबल है। एस एन वन को अभी कैसे लिखते हैं? एस एन वन क्या होता है मालूम है? Uni, unimolecule, N means what? Nucleophilic, substitute, S means what? Substitution. S N one मतलब वन है मतलब यूनिमोलिक्यूल, वन है मतलब यूनिमोलिक्यूल, एन मतलब न्यूक्लियोफिलिक, एस मतलब substitution. S N one is what? Nucleo, unimolecule nucleophilic substitution. Clear हुआ? यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे अगेन, अ, इसमें क्या होता है जो एस एन वन मैकेनिज्म, तो जो in S N one mechanism what happen, rate of the reaction, rate of reaction क्या होता है एस एन वन मैकेनिज्म में? Rate of the reaction depends on concentration of only one substrate, ठीक है, only one substrate. Why? Because देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये नाम ही क्या है आपका एस एन वन मैकेनिज्म है, नाम ही क्या है आपका एस एन वन मैकेनिज्म है। तो एस एन वन मैकेनिज्म में हो क्या रहा है, एस एन वन मैकेनिज्म मतलब क्या हो रहा है, यूनिमोलिक्यूलर है। तो जो भी रेट होगा, रेट मीन्स यहाँ पे जो रेट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या है यहाँ पे C S three three B R. यहाँ पे देखो C S three three B R मतलब कार्बन के पास कितने हैं, C S three, C S three, या यहाँ पे कितने हैं कार्बन आपके पास में, ये C S three three C B R, C S three मतलब कार्बन के पास अल्काइल ग्रुप थ्री है, यहाँ पे कार्बन ब्रोमाइड, इसको हम ऐसे भी लिखते हैं, मतलब rate directly proportional to C S three C B R. तो आप बोलोगे कि मैम खाली ये क्यों, सब रिएक्टर में तो ओ एच भी आ रहा है, बट ये रिएक्शन क्या है, एस एन वन रिएक्शन है जिसमें यूनिमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन होता है, मतलब जो भी रेट है वो किससे है, खाली कॉन्सेंट्रेशन ऑफ दे ये वाले concentration of C S three three C B R मतलब concentration of tert butyl bromide पे डिपेंड है। और आपको पता है रेट, ये प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को निकालने के लिए हम के लेते हैं, के यहाँ पे क्या है प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, के यहाँ पे क्या है concentration of C S three three C B R. ठीक है, क्लियर हो रहा है ये क्या हो गया, रेट क्या हो गया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसके, concentration of C H three C B R, that is tert butyl bromide. Clear हो रहा है आपको ये क्यों आया, because ये एस एन वन मैकेनिज्म है, इसके लिए इसमें क्या हो रहा है, जो भी रेट है सिर्फ एक ही रिएक्टेंट पे कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड है, दोनों पे हो रहा है नहीं हो रहा है। ठीक है, ये तो था आपको, अ, एस एन वन मैकेनिज्म। अब आपको देखो, आपको बोर्ड एग्जाम में आपको एस एन वन मैकेनिज्म में इसका, इसका आपको मैकेनिज्म पूछता है। आपने तो रिएक्शन मुझे करके हमने रिएक्शन तो हमने बता दिया, अभी जो इसका मैकेनिज्म देखो कैसे होता है, mechanism of what, S N one reaction. अब देखो ये जो रिएक्शन है ये तो होता तो यूनिमोलिक्यूल है, ये क्या वन ही है, इसमें जो रेट है खाली एक ही रिएक्टेंट पे होता है, पर ये जो रिएक्शन होता है ना, it involve two step, it involve what, two step, ये दो स्टेप में इन्वॉल्व होता है। जो फर्स्ट स्टेप होता है, फर्स्ट स्टेप देखो क्या होता है, फर्स्ट स्टेप होता है फॉर्मेशन ऑफ, फर्स्ट स्टेप होता है formation of carbocation. First step क्या होता है, कार्बोकेटायन मतलब सी प्लस। फर्स्ट स्टेप क्या होता है, ये जो रिएक्शन हमने जो टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड से टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल बनाया, डायरेक्टली हमने क्या किया, न्यूक्लियोफाइल अटैक किया, बट वो रिएक्शन क्या होता है, वो उसमें टू स्टेप में उसका मैकेनिज्म होता है। इसमें फर्स्ट स्टेप होता है फॉर्मेशन ऑफ कार्बन कैटायन। तो यहाँ पे देखो हमारा क्या था, टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड, तो ठीक है, यह है टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड। ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे देखो जो फर्स्ट स्टेप होता है ना, यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे डबल एरो यूज़ करना है, क्योंकि यहाँ पे क्या अगर आपने सिंगल एरो किया तो ये रिएक्शन रॉन्ग हो जाएगा। हमेशा याद रखना जब भी मैकेनिज्म करोगे तो फर्स्ट स्टेप में आपको डबल एरो यूज़ करना है। तो ये जो फर्स्ट स्टेप है ना वो स्लो स्टेप होता है, क्यों पता है, इस स्टेप में क्या होता है, ये जो ब्रोमीन है ना, ये ब्रोमीन यहाँ से निकलता है। ये ब्रोमीन क्या है, ब्रोमीन कैसे बॉन्ड ब्रेक करने में थोड़ा टाइम लगता है, तो बॉन्ड ब्रेक करने में टाइम लगा, यहाँ पे बचा क्या C S three, C S three, यहाँ पे सी एस थ्री, ब्रोमीन यहाँ से निकल गया तो यहाँ पे क्या आ गया, कार्बन कैटायन बन गया ना, ये प्लस बन गया ना। और ये स्लो स्टेप क्यों है, क्योंकि ये ब्रोमीन को ब्रेक होने में थोड़ा टाइम लगता है, तो ये स्लो स्टेप है। और इसी को हम बोलते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, इसको हम क्या बोलते हैं, rate determining, rate determining step, इसी को हम रेट डिटरमाइनिंग स्टेप बोलते हैं, स्टेप वन को। ठीक है, अभी हम करेंगे स्टेप टू। अभी स्टेप टू में क्या होता है, यही कार्बन कैटायन, ये क्या हमारा कार्बोकैटायन है। ठीक है, ये जो कार्बन कैटायन फॉर्म हुआ है इसी को हम क्या करेंगे, यही कार्बन कैटायन को हम यहाँ पे स्टेप टू में लेते हैं। ठीक है, यह कार्बन कैटायन है, यहाँ पे क्या हो रहा है हमारा OH, ये क्या हमारा न्यूक्लियोफाइल है, OH क्या है हमारा न्यूक्लियोफाइल है। यहाँ पे, यहाँ पे सिंगल एरो यूज करना है, ये इरिवर्सिबल नहीं है, सिंगल एरो। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये OH क्या कर रहा है, ये OH डायरेक्टली जाके ये पॉजिटिव चार्ज है तो ये सॉरी नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव को तो अट्रैक्ट करना ही है, तो ये OH क्या कर रहा है, इस कार्बन के पास जाके बॉन्ड बना दे रहा है। क्यों, क्योंकि OH के पास नेगेटिव चार्ज है, कार्बन के पास पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव नेगेटिव ने क्या किया, पॉजिटिव को अट्रैक्ट किया। ठीक है, तो ये आपका क्या हो गया, आपका ये, ये आपको फाइनल प्रोडक्ट फॉर्म हुआ। तो ये क्या हो गया आपका फाइनल प्रोडक्ट फॉर्म हो गया। क्या था मैकेनिज्म? फर्स्ट हमने कार्बन क्या लिया, हमने ब्यूटाइल ब्रोमाइड लिया। टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड को हमने क्या किया, ब्रोमीन ने पहले बॉन्ड ब्रेक करके बी आर माइनस बन के निकल गया, कार्बन कैटायन पे प्लस चार्ज आ गया, ठीक है। ये स्लो स्टेप क्यों है? क्योंकि ब्रोमीन क्या है यहाँ पे स्लोली बॉन्ड ब्रेक कर रहा है, इसलिए ये क्या है, स्लो स्टेप है, और इसी को हम रेट डिटरमाइनिंग स्टेप भी बोलते हैं, ठीक है। रेट डिटरमाइनिंग स्टेप क्या होता है, एस एन वन मैकेनिज्म में फर्स्ट स्टेप को हम रेट डिटरमाइनिंग स्टेप बोलते हैं। स्टेप टू में क्या हो रहा है, जो हाइड्रोक्साइड आयन है वो डायरेक्टली आपके कार्बन कैटायन पे अटैच हो रहा है। कैसे? हाइड्रोक्साइड आयन के पास क्या है, माइनस चार्ज है, कार्बन कैटायन के पास प्लस है, minus will attract towards plus, okay. तो ये जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है, ये क्या हमारा एस एन वन है, तो जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है एस एन वन मैकेनिज्म में वो क्या होता है, वो होता है रेसेमिक मिक्सचर। वो क्या होता है, रेसेमिक मिक्सचर। मैंने आपको बताया था racemic mixture is what, racemic mixture मतलब equi, equimolar mixture of what, equimolar mixture of what, dextro and, dextro and what, levo, dextro and levo rotatory, ठीक है। रेसेमिक मिक्सचर क्या होता है, इक्विमोलर होता है quantity of dextro and levo का वो मिक्सचर होता है, ठीक है। तो ये था आपका एस एन वन मैकेनिज्म और उसके, अ, S N one S N one mechanism होता क्या है और उसका मैंने आपको मैकेनिज्म भी यहाँ पे करके बताया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बोर्ड एग्जाम में ये आपको बार बार पूछा जाता है S N one and S N two, ठीक है। अब जो हम करने जा रहे हैं वो एस एन टू मैकेनिज्म है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने क्या बोला, S N one mechanism, S N two दोनों आपको वेरी I am P है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में हमेशा पूछते हैं, हमेशा। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको ही हम बोलते हैं alkaline hydrolysis of methyl bromide, और इसको हम बोलते हैं अल्केलाइन हाइड्रोलिसिस ऑफ ब्रोमोमीथेन। ये इसका क्या I U P S C name है, मिथाइल ब्रोमाइड का I U P S C name bromoethane होता है, बट आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसके लिए मैंने आपको दोनों नाम लिखा है। एस एन टू मैकेनिज्म को ही हम alkaline hydrolysis of methyl bromide भी बोलते हैं और हाइड्रोलिसिस ऑफ ब्रोमोमीथेन भी बोलते हैं। आपको डायरेक्टली क्वेश्चन कभी नहीं पूछते, आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है alkaline hydrolysis of methyl bromide, आपको मालूम होना चाहिए वो एस एन टू मैकेनिज्म होता है। एस एन वन में टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड होता है, hydrolysis of tert butyl bromide S N one में, एस एन टू में हाइड्रोलिसिस ऑफ मिथाइल ब्रोमाइड होता है, उसमें टर्ट ब्यूटाइल ब्रोमाइड था, इसमें मिथाइल ब्रोमाइड, ठीक है। चलो मिथाइल ब्रोमाइड ले लो, C S three B R. यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे एक न्यूक्लियोफाइल, ये हमारा क्या है, मिथाइल ब्रोमाइड है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया, ओ एच क्या हमारा न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, डायरेक्टली सी बी आर ने यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक कर दिया आपका और सी एच थ्री के पास क्या आ गया, ओ एच आ गया। तो आपको प्रोडक्ट क्या मिल रहा है यहाँ पे, मिथाइल अल्कोहल मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, दिस इज योर प्रोडक्ट, ये आपका न्यूक्लियोफाइल है और ये क्या आपका सबस्ट्रेट है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी देखो एस एन टू मैकेनिज्म आप लिखते कैसे हो, तो आपका डेफिनेशन क्या हो जाएगा, the reaction in which methyl bromide react with hydroxide ion to form methyl alcohol is called as SN2 mechanism और रिएक्शन, ठीक है। तो देखो जो एस एन टू होता है वो क्या होता है, टू मीन्स व्हाट, बाय, तो ये होता है बायमोलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। ये क्या होता है, बायमोलिक्यूलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो जो इसका रेट होता है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपके सब्ट्रैक्ट, दोनों सब्ट्रैक्ट के, मतलब सब्ट्रैक्ट के भी न्यूक्लियोफाइल के भी, ठीक है। उसका रेट क्या हो रहा है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मिथाइल ब्रोमाइड के भी और न्यूक्लियोफाइल के भी। तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाना है तो हमने क्या किया, के यूज़ किया, ठीक है। प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हटाने के लिए हमने के यूज़ किया। क्लियर हुआ। एस एन टू मैकेनिज्म क्या होता है, उसमें क्या होता है, मिथाइल ब्रोमाइड है वो कन्वर्ट होता है मिथाइल अल्कोहल में, ठीक है। और जो रेट होता है वो दोनों के कॉन्सेंट्रेशन पे, रिएक्टेंट, दोनों रिएक्टेंट के कॉन्सेंट्रेशन पे क्या होता है वो डिपेंड होता है, ठीक है। तो इन रेट क्या हो रहा है इसमें, दोनों वाई दोनों के ऊपर हो रहा है, बिकॉज ये क्या है एस एन टू मैकेनिज्म है। एस एन वन में सिंगल एक पे था, एस एन टू में दोनों पे है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखो इसका मैकेनिज्म कैसे होता है, mechanism of S N two reaction, ठीक है। इसका मैकेनिज्म कैसे होता है, इसके मैकेनिज्म क्या होता है, ये सिंगल स्टेप रिएक्शन है, ये क्या है आपका single step reaction, okay. S N one mechanism क्या था, टू स्टेप में हो रहा था, और एस एन टू मैकेनिज्म में सिंगल स्टेप रिएक्शन। तो इसके जो सिंगल स्टेप रिएक्शन है, तो देखो ये रिएक्शन कैसे होता है, यहाँ पे हमने मिथाइल ब्रोमाइड लिया था, राइट। तो यहाँ पे देखो ये कार्बन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे ब्रोमाइड है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जो हाइड्रोजन है ना वो वेज फॉर्म में है, क्या ये हो गया एच और ये है डैश फॉर्म में, यहाँ पे एक हाइड्रोजन एच। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होता है, जो ये न्यूक्लियोफाइल है, यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल है वो क्या हो रहा है, यहाँ पे बैक साइड से अटैच हो रहा है। ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे कैसे अटैच हो रहा है, ये आपके प्लेन पोलर का बैक साइड है, तो ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ बैक साइड से अटैच होगा। तो देखो ये कैसे अटैच हुआ, ये हाइड्रोजन यहाँ पे एज it is है, यहाँ पे ये वाला हाइड्रोजन भी क्या है यहाँ पे एज it is है, राइट। ये दोनों हाइड्रोजन यहाँ पे एज it is है और ये वाला भी बॉन्ड यहाँ पे क्या है एज it is. अब देखो ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे अटैच हो रहा है कार्बन के पास, तो ये न्यूक्लियोफाइल कैसे आया, यहाँ पे डॉट बन जाएगा और ये डॉट बन जाएगा बी आर। इसको हम बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। क्या बोलते हैं हम इसको, ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं, याद रखना। इसको हम इंटरमीडिएट स्टेट नहीं बोलते, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। मैंने क्या किया, यहाँ पे मिथाइल ब्रोमाइड ले लिया, मिथाइल ब्रोमाइड में मैंने ब्रोमीन को और एच को प्लेन ऑफ किया, ये हमारा प्लेन पे है, ये अबो द प्लेन है, ये बिलो द प्लेन है, राइट। मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ये सिंबल अबो द प्लेन होता है, ये बिलो द प्लेन होता है। जो न्यूक्लियोफाइल है वो बैक साइड से अटैच करता है, तो पहले एक ही एस एन टू मतलब टू मतलब सिंगल स्टेप, वन मतलब डबल, उल्टा टू मतलब सिंगल स्टेप, ये सिंगल स्टेप मैकेनिज्म है। ओ एच ने डायरेक्टली यहाँ पे क्या आके अटैच कर दिया, तो ये जो स्टेट है उसको हम बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। अब यहाँ पे देखो आपको एस एन टू मैकेनिज्म में मोस्ट ऑफ टाइम आपको एमसीक्यू टाइप में भी क्वेश्चन आता है, in S N two mechanism, okay, dash form, in S N two mechanism dash form. First आपको बोलेंगे वो लोग ट्रांजिशन स्टेट, सेकेंड आपको क्या बोलेंगे, कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट। तो आपको याद होना चाहिए, एस एन टू पूछा है तो खाली सिंगल स्टेप रिएक्शन है, उसमें कौन फॉर्म होता है, ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म होता है। कार्बन कैटायन तो एस एन वन में होता है, एस एन टू में क्या होता है, ट्रांजिशन स्टेट, ओके। और आपको देखो, या आपको ऐसे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि in, in S N two mechanism, यहाँ पे ऑप्शन लिख के दे रही हूँ, S N two mechanism is what, tri coordinated transition state और टेट्रा कोऑर्डिनेटेड ट्रांजिशन स्टेट और पेंटा कोऑर्डिनेटेड ट्रांजिशन स्टेट। आपको बताना है एस एन टू मैकेनिज्म क्या है। तो यहाँ पे देखो ये कार्बन, ये कार्बन किससे अटैच, कितने ग्रुप से अटैच है, one two three four five. It means ये क्या है, पेंटा कोऑर्डिनेटेड है, मतलब ये कार्बन फाइव ग्रुप से अटैच है। इट मीन्स व्हाट, ये कौन सा ट्रांजिशन स्टेट है, पेंटा कोऑर्डिनेटेड। ये भी एक एमसीक्यू टाइप है, पर ये आपको ज़्यादातर आपको नीट के एग्जाम में, जे डबल ई के एग्जाम में पूछा जाता है। एस एन टू मैकेनिज्म में क्या होता है, यहाँ पे आपको देखो ये कार्बन एटम कितने ग्रुप से अटैच है, फाइव, मतलब ये किससे कोऑर्डिनेटेड है, फाइव पेंटा ना, फाइव मीन्स व्हाट, पेंटा। तो ये हो गया पेंटा कोऑर्डिनेटेड, मतलब ये पेंटा कोऑर्डिनेटेड क्या है, ट्रांजिशन स्टेट। अब यहाँ पे देखो ये रिएक्शन, ये ट्रांजिशन स्टेट है, जिसके बाद ये रिएक्शन देखो यहाँ पे क्या होता है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। कैसे इन्वर्जन होता है देखो, ये यहाँ पे हाइड्रोजन यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है आपका बी आर निकल रहा है, यहाँ पे आपका क्या हो रहा है बी आर क्या हो रहा है, यहाँ से बॉन्ड्स ब्रेक होके चला गया, बी आर चला गया। तो अब यहाँ पे क्या बता बचा, यहाँ पे एच बचा, यहाँ पे ओ एच बचा। यहाँ पे देखो मैंने क्या बोला, यहाँ पे इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, ये जो कॉन्फ़िगरेशन है, ये जो कॉन्फ़िगरेशन है इसका इन्वर्जन हो रहा है, दोनों यहाँ पे लेफ्ट में, तो ये दोनों यहाँ पे राइट में हो जाएंगे। It means यहाँ पर है तो ये कहाँ पर आ गया, यहाँ से ये ऐसा हो गया, ये क्या हो गया, अभी ये लेफ्ट में दोनों, तो ये हो गया राइट में, और उसके बाद कौन हो गया, ये डैश वाला, ये दोनों क्या हो गया, राइट हो गए। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हो गया इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हुआ है, ठीक है। और इसको हम वेल्डन इन्वर्जन भी बोलते हैं, वेल्डन इन्वर्जन भी बोलते हैं, ठीक है। इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन और वेल्डन इन्वर्जन होता है। क्या बोला है, एस एन टू मैकेनिज्म का क्या होता है, जो एस एन टू मैकेनिज्म है सिंगल स्टेप होता है, फर्स्ट बैक साइड से न्यूक्लियोफाइल अटैच हो जाते हैं। इसमें आपको यहाँ पे मैंने डैश और वेज का फॉर्म में आपको स्ट्रक्चर बना के बताया। उसके बाद न्यूक्लियोफाइल डायरेक्टली अटैच हुआ तो ये क्या हो गया आपका ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म हुआ। रिएक्शन सिर्फ वन स्टेप रिएक्शन है, टू स्टेप नहीं है। एस एन टू है तो खाली one step, S N one है तो टू स्टेप, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, ओ एच ने क्या किया, बी आर ने अपना यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करके बी आर निकल गया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो भी आपका, अ, ये है कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या हो रहा है, वहाँ पे इन्वर्स हो रहा है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हो रहा है। जो भी कॉन्फ़िगरेशन मतलब दोनों आपके लेफ्ट साइड में, यहाँ पे आप देखोगे तो आपके क्या है, दोनों भी लेफ्ट साइड में, दोनों क्या हो रहा है यहाँ पे राइट साइड में आ रहा है। इसको हम बोलते हैं इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, इसको हम क्या बोलते हैं, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं, और इसको हम बोलते हैं वेल्डन इन्वर्जन। वेल्डन क्या था, एक साइंटिस्ट का नाम था, तो ये हो गया था वेल्डन इन्वेंशन, ठीक है। यहाँ पे हमने S N two, S N one और S N two mechanism explain किया और दोनों के मैंने आपको मैकेनिज्म बताए। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से समझो तो ये बहुत ईजी है और ये आपको बोर्ड एग्जाम में आना ही है। अब हम जो देखने वाले हैं वो factor affecting S N one and S N two mechanism, S N one and S N two mechanism, factor affecting. तो हम फर्स्ट देखेंगे nature, nature of substrate, nature of substrate देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने आपको क्या बोला था, यहाँ पे देखो वन डिग्री मतलब क्या होता है, primary, two degree secondary, three degree मतलब टर्शरी। यहाँ पे देखो प्राइमरी मैं बताती हूँ क्या आता है। देखो ये कार्बन एटम है, ठीक है, ये C S three C H. पहले मैं यहाँ पे सब लिख लेती हूँ फिर आपको इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये कार्बन कैटायन है, ठीक है, यहाँ पे एक कार्बन कैटायन है, यहाँ पे देखो ये कार्बन कैटायन, ये देखो ये कार्बन एटम के पास में कितने ग्रुप है, अल्काइल ग्रुप है एक ही है, ये कार्बन एटम पे एक ही अल्काइल ग्रुप है, तो ये क्या, क्या आपका प्राइमरी हो गया। ये कार्बन कैटायन पे कितने ग्रुप है, यहाँ पे दो है, तो ये क्या हो गया सेकेंडरी। ये कार्बन एटम पे टोटल थ्री है, तो ये क्या टर्शरी हो गया। समझ में आया carbon cation primary secondary tertiary कैसे पहचानते हैं? कार्बन कैटायन पे कितने अल्काइल ग्रुप है, यहाँ पे एक है तो ये हो गया वन, यहाँ पे टू अल्काइल ग्रुप है तो ये टू हो गया, यहाँ पे थ्री अल्काइल ग्रुप है तो थ्री हो गया। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो कार्बन कैटायन है ना, यहाँ पे कितने थ्री कार्बन कैटायन, यहाँ पे थ्री ग्रुप है। थ्री ग्रुप होने के वजह से ये वाला ग्रुप क्या होता है, ये बहुत स्टेबल होता है। क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। तो आप अगर देखोगे तो एस एन वन मैकेनिज्म में क्या होता है, कार्बन कैटायन फॉर्म होता है। आ, कार्बन कैटायन किसमें फॉर्म होता है, एस एन वन मैकेनिज्म में होता है, ठीक है। तो एस एन वन मैकेनिज्म में कार्बन कैटायन मतलब सबसे ज़्यादा ग्रुप कौन सा स्ट्रॉन्ग होता है, ये वाला, क्योंकि इसमें क्या है, ये कार्बन कैटायन क्यों स्ट्रॉन्ग है, इसमें थ्री अल्काइल ग्रुप है। ये क्या है, यहाँ पे कार्बन कैटायन के पास कितने कार्बन प्रेजेंट है, इसके पास में कार्बन कैटायन के पास, कार्बोकैटायन के पास आपके पास कितने थ्री कार्बन प्रेजेंट है, यहाँ पे टू कार्बन, यहाँ पे वन कार्बन, मतलब ये बहुत स्ट्रॉन्ग है, फिर ये इससे थोड़ा, फिर ये इससे थोड़ा। तो अगर आप देखोगे, अगर आप एस एन वन मैकेनिज्म देखोगे, एस एन वन आप अगर देखोगे तो एस एन वन मैकेनिज्म क्या हो रहा है, उसका रेट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। कहाँ से इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे थोड़ा ही है, उसके बाद में सेकेंडरी में थोड़ा ज़्यादा बढ़ रहा है, टर्शरी में ज़्यादा बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि एस एन वन में क्या हो रहा है आपका इंटर कार्बन कैटायन फॉर्म हो रहा है, राइट। तो कार्बन कैटायन के पास अगर एक ही कार्बन एटम है तो वो क्या हो गया, लेस स्टेबल हो गया। हाँ, फिर दो कार्बन है तो वो क्या हो गया, थोड़ा सा स्टेबल हुआ। तीन कार्बन है it means वो क्या हो गया, बहुत ज़्यादा स्टेबल हो गया। मतलब जो टर्शरी है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल, उससे कम प्राइमरी। तो रेट कैसे बन रहा है, प्राइमरी टू टर्शरी। तो इसी का अपोजिट क्या होता है, S N two mechanism. S N two में क्या होता है, रेट कैसे इंक्रीज होता है, एस एन टू में रेट कैसे होता है, टर्शरी में सबसे ज़्यादा होता है, फिर प्राइमरी में होता है, फिर बाद सॉरी सबसे ज़्यादा आपका प्राइमरी में होता है, फिर सेकेंडरी में होता है, टर्शरी में होता है, ठीक है। इसका क्या हो जाता है, उसका अपोजिट हो जाता है, एस एन वन का अपोजिट हो जाता है। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे सेकंड आप देखोगे नेचर ऑफ न्यूक्लियोफाइल, क्या देखोगे आप, नेचर ऑफ what, nucleophile, ठीक है। तो जो एस एन वन मैकेनिज्म है, एस एन वन मैकेनिज्म होता है वो does not depends on, on nature of what, nucleophile, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल। और क्या होता है, और जो, अ, एस एन टू होता है वो क्या होता है, एस एन टू मैकेनिज्म क्या होता है, S N two depends, S N two depends on what, nature of nucleophile, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ पे क्या हो रहा है, एस एन वन होता है जो nature of nucleophile, S N S N one mechanism होता है वो न्यूक्लियोफाइल पे डिपेंड नहीं होता है, और एस एन टू क्या होता है वो डिपेंड होता है न्यूक्लियोफाइल पे, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे सॉल्वेंट पोलैरिटी, ठीक है। तो ये लॉजिकली ये थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा। सॉल्वेंट पोलैरिटी क्या होता है, देखो जो पोलार प्रोटिक, जो पोलार प्रोटिक होता है, polar protic solvent increases as S N one reaction, as S N one reaction increases. तो ये जो पोलार प्रोटिक होता है मतलब वो पोलैरिटी होता है। पोलार प्रोटिक मतलब एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, ठीक है। पोलार प्रोटिक में क्या होता है, पोलैरिटी मतलब क्या होता है, एक पॉजिटिव रहता है एक नेगेटिव बॉन्ड रहता है, ठीक है, उसको हम पोलैरिटी बोलते हैं। तो जो प्रोटिक होता है ना, प्रोटिक क्या करता है, प्रोटिक होता है प्रोटॉन डोनर। प्रोटिक क्या होता है, प्रोटिक क्या होता है आपका, प्रोटॉन डोनर होता है। और अप्रोटिक क्या होता है, aprotic is what, do not donate proton, ठीक है, do not donate proton. Protic मतलब प्रोटॉन डोनर होता है, अप्रोटिक मतलब डू नॉट डोनेट प्रोटॉन। तो देखो सॉल्वेंट पोलैरिटी में क्या होता है, जो पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट होते हैं वो इंक्रीज होता है as a S N one reaction increase, ठीक है। Second aprotic solvent, aprotic solvent what it decreases as S N one reaction, what S N one reaction decreases, ठीक है। ये उल्टा होता है, पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट इंक्रीज हो रहा है तो एस एन वन इंक्रीज हो रहा है, अप्रोटिक सॉल्वेंट डिक्रीज हो रहा है तो एस एन वन डिक्रीज हो रहा है। तो अभी इसका ही अपोजिट होता है, अगर polar protic, polar protic solvent यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है तो आपका जो एस एन टू रिएक्शन है, एस एन टू रिएक्शन क्या हो रहा है आपका, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और अगर अप्रोटिक सॉल्वेंट, अप्रोटिक सॉल्वेंट यहाँ पे क्या हो रहा है, अप्रोटिक सॉल्वेंट यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है तो एस एन टू रिएक्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। मतलब ये क्या है, दोनों अपोजिट है, पोलर प्रोटिक बढ़ रहा है तो एस एन वन बढ़ रहा है, अप्रोटिक सॉल्वेंट डिक्रीज हो रहा है तो S N two, S N one decrease हो रहा है, और पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट डिक्रीज हो रहा है तो एस एन टू रिएक्शन बढ़ रहा है, पोलर अप्रोटिक सॉल्वेंट आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है तो एस एन टू में डिक्रीज हो रहा है, रिएक्शन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एस एन वन मैकेनिज्म के सारे S N one mechanism, S N two mechanism क्या होता है उसके अपने मैकेनिज्म भी दोनों के देखे, हर एक चीज़ स्टेप वाइज। फिर हमने न्यूक्लियोफाइलिक, हमने नेचर ऑफ सब्ट्रैक्ट देखा है, कौन कौन से factor S N one S N two को अटैच, अ, क्या कर रहे हैं, अफेक्ट कर रहे हैं। तो दैट्स इट फॉर टुडे। आगे के जो पार्ट है हम अपने नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you so much.